नमस्कार प्यारे साथियों, मैं रवि कुमार आप सबका फिर से Examcart Live चैनल पर स्वागत करता हूं। आप सबको पता है मैंने लगभग डे वन और डे टू में SSC MTS 2022-2023 की 2 मई और 3 मई के पेपर की आपको वीडियो प्रोवाइड करा दिया। आज मैं आपके लिए उपस्थित हूँ 4 मई का जो पेपर होता है 3 शिफ्ट में, उस तीनों शिफ्ट के पेपर कंप्लीट कराने के लिए। चलिए देखते हैं, शुरुआत करते हैं डे थ्री की। पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन है आपका फर्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ की धनराशि 6.4% वार्षिक साधारण ब्याज पर 10 वर्षों के लिए ऋण दी जाती है। देखिए देखिए मैंने कल आपको एक वीडियो करवाई थी SSC CHSL mains की, आप उसमें वीडियो देखिए। मैंने आपको कल एक चीज़ समझाया था वीडियो में कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमें पहचानने होते हैं। जैसे मान लो लिखा आ जाए हो जाती है, हो जाती है, या ऐसे आ जाए बन जाती है, या ऐसे आ जाए बन गई, या ऐसे आ जाए हो जाएगी। ये शब्द कुछ भी आ जाए, ये शब्द कहलाते क्या है, मिश्र धन के रूप में। किसके रूप में कहलाते हैं? मिश्र धन के रूप में कहलाते हैं। ये चीज़ क्लियर है। अब देखो साधारण ब्याज के लिए मैं क्या करूं, मान लो मेरे पास आर परसेंट है तो ये हो जाएगा आर बट्टे सौ। पहले एक चीज़ समझ लो भाई, नीचे वाली चीज़ होती है मूलधन, ऊपर वाली चीज़ होती है ब्याज। तो बताओ मिश्र धन कितना हो जाएगा, मिश्र धन हो जाएगा सौ प्लस आर. क्या ये सही है कि नहीं, कोई डाउट इसमें? मिश्र धन कितना जाएगा, सौ प्लस आर. मान लो टी समय के लिए और चल रहा है, अब मैं कह रहा हूँ टी समय के लिए चल रहा है तो आर टी तो ये हो गया टी समय के लिए, तो सौ प्लस आर टी ये क्या कहलाता है, सीधे सीधे मिश्र धन निकालना होता है। इसका तरीका क्या है, हम डायरेक्ट अगर प्रिंसिपल दिया है तो हम सीधे मिश्र धन निकाल सकते हैं, ना कि सिंपल इंटरेस्ट निकाल कर। ये चीज़ क्लियर है। बस याद रखना, अगर आप सीधे सीधे कर रहे हो ऐसे दो हज़ार रुपये हैं, दो परसेंट की दर से तीन साल का मिश्र धन कितना होगा, तो आप पहले ये नहीं करना, पहले इसका सी एस आई निकाल लो, नहीं ब्याज नहीं निकालनी है तो अगर ब्याज भी निकालो तो छः तीन दूनी छः, तो छः परसेंट इसका निकालना पड़ेगा, फिर उसका उसमें जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन मैं इसको ये कहूँ, बताओ ये टोटल हर साल हर साल रेट के होते समान होते, ये दो परसेंट है, ये दो परसेंट है, ये दो परसेंट है, टोटल कितने परसेंट हो गई, छः परसेंट। तो पता चल गया दो गुणा तीन छः परसेंट, सौ में जोड़ लो एक सौ छः हो गई। डायरेक्ट मिश्र धन आ गया एक सौ छः परसेंट किसका, दो हजार का निकाल दो। ये चीज क्लियर है। आते हैं आप क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन क्या हुआ आपका, कह रहा है, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन पढ़िए। अट्ठाईस हजार पाँच सौ की धनराशि छह दशमलव चार वार्षिक साधारण ब्याज पर दस वर्षों के लिए ऋण दी जाती है। देखिए भाई मल्टीप्लाई करूंगा छह गुणा चार परसेंट इंटू दस, तो ये हो गया सिक्सटी फोर। क्लियर है, सिक्सटी फोर परसेंट। मिश्र धन निकालना, सौ में जोड़ दिया तो ये बन गया वन सिक्सटी फोर परसेंट। बस डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। आंसर क्या कहलाएगा, अट्ठाईस हजार पाँच सौ गुणा वन सिक्सटी फोर बटे सौ। कोई डाउट? परसेंट हटा के दो जीरो से दो जीरो कोई बताइए, कोई दिक्कत तो नहीं आता, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। अब बस मल्टीप्लाई करना है दो सौ पचासी का वन सिक्सटी फोर में, तो देखो पाँच चौक बीस, इसको यहीं छोड़ दीजिए, ठीक है ना। आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और दो कितने हुए चौंतीस, बस। अब देखो छः पंजे तीस, छः पंजे तीस, तो यही तो आएगा। यूनिट डिजिट देखो क्या आ रही है लास्ट में, चालीस आ रहा है। अगर मान लो दो अंक तक भी मैं जाऊँ चालीस आ रहा है, ऐसा कोई नंबर है? हाँ, सिर्फ और सिर्फ कौन सा है, विकल्प नंबर दो में है सिर्फ चालीस। हम इसी को टिक मार देंगे। कौन सा हो गया, विकल्प नंबर दो हो गया। हमें फिर पूरा सॉल्व नहीं करना है, ठीक है ना, कि मल्टीप्लाई करके नहीं हम निकालें क्या ये सही है कि नहीं, ऐसा नहीं करना है। अगर आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है तो ऑप्शन आ सकते हैं डायरेक्ट, क्लियर है। आगे समझने चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन धावकों की चाल का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात चार है। ये समझा चुका हूं आपको। क्या जब डिस्टेंस, जब डिस्टेंस फिक्स हो तो क्या होता है, speed inversely proportional one upon T होता है। ये चीज क्लियर है। आगे समझने कोई डाउट? देखिए स्पीड दे रखा है, हमसे पूछा टाइम पूछा तो टाइम इक्वल टू हो गया एक बटे तीन अनुपात एक बटे दो अनुपात एक बटे चार। इनका एलसीएम कितना हो गया बताइए जल्दी। इसका एलसीएम हो गया बारह, ये चला गया कितनी बार, चार बार, बारह से गया छह बार, बारह से गया चार बार, तो कितना आ गया अनुपात, ये अनुपात आ गया समय का चार अनुपात छह अनुपात तीन। कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है। आगे समय ने कोई डाउट तो नहीं है। चार छः तीन ऑप्शन है, हाँ है। ऑप्शन नंबर कौन सा है, फोर। कोई दिक्कत, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला देखिए। देखिए क्वेश्चन है चौबीस संख्याओं का औसत 43 है, यदि हम प्रत्येक संख्या में से m घटाते हैं तो औसत 38 हो जाता है, तो m का मान क्या है। चलिए देखिए, मैंने क्या कहा भाई 24 हैं, बता चुका हूं इसका भी कॉन्सेप्ट हो गया 43, इसमें से m घटा रहे हैं तो बताओ वो संख्या औसत में क्या हो गया, प्रत्येक संख्या में m घटाने पे औसत में भी क्या होगा, उतने की ही कमी आएगी। बताओ औसत में उतने की कमी आ गई m की, तो वो औसत कितना है अब, अब औसत हमारे पास 38, तो m की वैल्यू कितनी आ गई, बताओ m की वैल्यू कितनी आ गई, 5 आ गई। तो बताओ वो संख्या कितनी है, वो संख्या कितनी है, 5 है। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। फिर समझो मैं क्या समझना चाह रहा हूँ, समझिए इस चीज़ को मैं समझाना चाह रहा हूँ भाई। 24 संख्याएं, 24 संख्याएं जिनका औसत कितना है, 43 है। प्रत्येक संख्या में, प्रत्येक संख्या में, प्रत्येक संख्या 24 है, सभी संख्याओं में m घटा दूं मैं, समझा चुका हूं मैं ये चीज़, ठीक है ना। हमारी दूसरी या पहली वीडियो देखना डे वन या डे टू की, उसमें मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझा दिया है। अब मान लो इसमें से m घटा दिया तो ये बन गया नया औसत, क्लियर है। वो नया औसत कितना है, 38 है, तो बताओ 23 minus thirty eight equal to M हो गया, m इक्वल टू कितना आ गया, 5 आ गया। तो बताओ वो संख्या कौन सी थी, वो थी संख्या 5। मतलब मैं कहूँगा हर संख्या में से पाँच पाँच घटाने पर नया औसत कितना आ रहा है, 38 आ रहा है। हम ये भी कह सकते हैं, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए एक पार्टी हॉल में तीन एक पार्टी हॉल में लोग नीले नीले लाल परिधानों में हैं। नीले परिधानों में पुरुषों की संख्या और लाल परिधानों में महिलाओं की संख्या। तो देखो मैं ये कह रहा हूं, ये वाला जो नीला है ब्लू एम लिख लिया मैंने रेशियो, फिर है रेड, रेड डब्लू लिख लिया, ठीक है ना, कोई डाउट तो नहीं है भाई। नीले परिधान मतलब नीले का मतलब हो गया ब्लू और मेल का मतलब पुरुष हो गया, blue male plus red women. इसका रेशियो थ्री रेशियो सेवन मतलब ये हो गया three X ratio seven X. कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं। फिर अगली लाइन पर लाल परिधानों में रेड मेल में कितना है ये और ब्लू वुमेन में कितना है। चलिए देखिए रेड में कितना है, दो रेशियो मतलब दो वाई है, इसमें कितना है वन वाई है। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे समझने चीज क्लियर है, इस चीज को क्लियर कर लीजिए अच्छे से, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर करिए जल्दी। अब क्वेश्चन पढ़िए, यदि नीले परिधानों में, यदि ब्लू में, यदि ब्लू में और रेड में, और रेड में लोगों की संख्या 35 और 76 है, किसमें, ब्लू में। अब देखो यहाँ एक ब्लू है, एक ये ब्लू है, इन सबको मैंने उठा लिया, इन सबको मैंने उठा लिया तो ये बन गया three x plus one Y, ये बन गया three x plus one Y upon कितना बन गया seven x, seven x plus two Y, कितना है ये पैंतीस बटे छ, पैंतीस बटे छिहत्तर। बताइए आ जाएगा क्लियर, क्लियर है अब तो हो जाएगा ये क्वेश्चन, कोई डाउट तो नहीं। इसको मैं साफ कर दे रहा हूँ यहाँ से क्योंकि अब इसको कोई मतलब नहीं है। ये चीज़ क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है, समझ लीजिए अच्छे से। अब यहाँ से एक्स वाई की वैल्यू आ जाएगी। हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है मेल और महिलाओं, किसका, किसका, पुरुष और महिलाओं की संख्या का अनुपात क्या है, पुरुष और, अब देखो पुरुष कितने हैं, यहाँ पुरुष हैं थ्री एक्स, यहाँ पुरुष कितने हैं, यहाँ पुरुष हैं टू वाई, इसका अनुपात किससे, मेल किससे, वुमेन से सेवन एक्स और वन वाई। हमें इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू आ जाएगी, एक्स वाई की वैल्यू पुट करके हमारा वो क्या बन जाएगा, अनुपात बन जाएगा। कोई डाउट इसमें, क्लियर है ये चीज, मतलब ये चीज क्लियर हुई कि नहीं हुई भाई। कैसे चेंज करने नंबर, हमें ब्लू वाले ब्लू वाले के साथ उठा लिया, रेड वाले के रेड वाले के साथ उठा लिया, उसका आपको रेशियो दे रखा है, दे रखा है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे एक्स वाई की वैल्यू आने पे। हमसे पूछा है मेल रेशियो वुमेन का पूछा है, किसका, मेल रेशियो फीमेल का हमसे रेशियो पूछ लिया, मेल और फीमेल का, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आप करिएगा इसको। देखिए क्वेश्चन है, पाइप ए और बी मिलकर एक टंकी को, पाइप ए और बी मिलकर एक टंकी को 10 घंटे में भरते हैं, पाइप बी और सी टंकी को 12 घंटे में भर सकते हैं, भरने का मतलब प्लस। पाइप ए और सी उस टंकी को 15 मिनट में, ए और सी पंद्रह में, क्लियर है, पंद्रह घंटे में। तो पूछा क्या, बी अकेला उस टंकी को कितने घंटे में भर सकेगा। देखो दोनों का एलसीएम अगर साठ, ये आ गया कितना छः पाँच चार। अब देखो यहाँ दो ए हैं, दो बी हैं, दो सी हैं, जब मैं जोड़ूंगा तो टू बाहर आ जाएगा कॉमन में। तो देखो ये कितना होगा पंद्रह, तो A plus B plus C equal to पंद्रह बटे दो मतलब साढ़े सात। कोई डाउट? हमसे पूछा क्या है, बी का पूछा है, मतलब बी का पूछा तो हमें ए और सी की इफिशियंसी पता होनी चाहिए, हाँ होनी चाहिए। ए और सी कौन है, ये है चार, तो मतलब बी के लिए कितना बचा, साढ़े तीन बचा। तो बी के लिए पूछा है, बी के लिए पूछा है कुल काम कितना, साठ बटे साढ़े तीन है ना, साढ़े तीन का मतलब तीन दशमलव पाँच, पॉइंट आके यहाँ जीरो आ गया। कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है, कोई डाउट? देखिए पाँच से कितनी बार गया, पाँच से गया सात बार, पाँच से गया कितनी बार, पाँच से चला गया बारह बार, तो कितना आ गया एक सौ बीस बटे सात घंटे आंसर। कोई डाउट इसमें, ये चीज़ क्लियर है कि नहीं? आगे समझने अच्छे से क्लियर है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बटे पाँच ये सब चीज़ है, तो मैंने कहा एक बटे पाँच प्लस ये कितना हो जाएगा, चार एकम चार, चार और एक पाँच, तो पाँच बटे चार माइनस एक बटे दो, फिर गुणा में दो बटे पाँच, ये तो है। तो देखो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार, ठीक है ना, पाँच माइनस दो, तीन बटे चार, कितना होगा तीन बटे चार, तो ये हो गया कितना तीन बटे चार। कोई डाउट इसमें, क्लियर है कि नहीं? आगे समझने, तीन बटे चार गुणा में क्या है, दो से ये कट गया दो बार, ये बन गया तीन बटे दस, गुणा करने पे कितना बन गया तीन बटे दस, ऑलरेडी क्या है प्लस में है एक बटे पाँच प्लस तीन बटे दस, एलसीएम आएगा दस, दो प्लस तीन बराबर कितना पाँच बटे दस, मतलब जीरो पॉइंट फाइव। तो पूछा है ये संख्या किसके बीच में है, जरा बताओ ये संख्या किसके बीच में होगी, ये संख्या इन दोनों के बीच में होगी, जीरो पॉइंट फाइव है कि नहीं? तो ऑप्शन क्या आ गया, ऑप्शन नंबर सी। चीज क्लियर है, आगे समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर, मान लीजिए कि एक थैले में दो केजी और तीन केजी नमक है, थैले में कुल मात्रा का कितना प्रतिशत भाग चीनी से भरा हुआ है? तो उसने सिर्फ पूछा चीनी का पूछा है, क्लियर है, करिए जल्दी। चीनी का पूछा है, थैले में कुल मात्रा का चीनी का, चीनी कितनी है, चीनी है दो केजी, किस पे, कुल पे, कुल कितनी बन रही है, कुल बन रही है पांच इंटू सौ। कोई डाउट? पांच से गया बीस बार, तो बीस दूनी चालीस, तो बताओ कितने परसेंट चीनी है, चीनी है, चीनी की मात्रा है आपके पास चालीस परसेंट। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। चीनी की मात्रा कितनी है, चालीस परसेंट है, साफ साफ लिख देना ताकि समझ आए। चीनी की मात्रा कितनी है, चालीस प्रतिशत है। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, आगे समझने। चलिए देखिए अगला question, question number eight question है 330 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी साढ़े पाँच सौ मीटर लंबे पुल को पार करने में 11 सेकंड का समय लेती है, ठीक है ना। रेलगाड़ी 570 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लेगी, समझो।
ये एक लंबी रेलगाड़ी है, पुल को पार कर रही है। जब भी ऐसी कंडीशन आए तो हमें कुछ नहीं करना, ट्रेन की जो लेंथ है, ट्रेन की लेंथ प्लस ब्रिज की लेंथ दोनों जोड़ने पे क्या बनती है, डिस्टेंस बनती है। क्या बनती है, डिस्टेंस। कोई डाउट इसमें तो बताओ। डिस्टेंस कितनी हो गई, 330 और 550, तो टोटल कितने हो गए, 880। किससे, 11 सेकंड से पार कर रही है, तो बताओ स्पीड कितनी हो गई, 880 बटे ग्यारह। तो मैंने कहा स्पीड इक्वल टू 880 मीटर बटे 11 सेकंड, तो ये हो गया 80 मीटर पर सेकंड। बताओ कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब कह रहा है रेलगाड़ी 570 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लेगी। रेलगाड़ी की लेंथ कितनी है, रेलगाड़ी की लेंथ है 330। अब कितनी है, 330 है। कितना मीटर पुल है, लंबा पुल है 570 का, तो टोटल कितना हो गया, 1000। टोटल कितना हो गया, 1000 मीटर आ गया। तो पूछा है अब इसको पार करने में कितना समय लेगी, चाल कितनी है, 80 मीटर पर सेकंड, तो टी इक्वल टू हो गया 1000 बटे अस्सी, जीरो से जीरो गया, चार से गया दो बार, चार से गया 25 बार, 25 बटे दो कितने होते हैं, साढ़े बारह सेकंड आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है कि नहीं, आगे समझने, कोई डाउट? 880 11 सेकंड चेक कर लेते हैं, कहीं कुछ और तो नहीं है। 570, 570 और ये हो गया, अच्छा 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 सॉरी, ये 900 होगा, कितना होगा, 900, 900 बटे अस्सी कितना हो गया साथियों मेरे, 900 बटे अस्सी, जीरो कट गया तो कितना बन गया, ये बन गया पैंतालीस बटे पैंतालीस बटे चार सेकंड आंसर। अब तो ठीक है, पैंतालीस बटे चार सेकंड, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9। एक त्रिभुज की भुजाएँ 11 11 4 के अनुपात में यदि त्रिभुज का क्षेत्रफल दो बटे एक सौ सत्रह सेंटीमीटर है, वो सेंटीमीटर क्यूब होना चाहिए, ठीक है ना, क्यों एरिया है, तो बराबर भुजाओं की लंबाई कितनी है। अब देखो हमें पता होना चाहिए त्रिभुज का फॉर्मूला, जब ऐसे कंडीशन आया तो क्या कर लेते हैं, हीरोज फॉर्मूला लगाते हैं, S equal to A plus B plus C upon two. दो ग्यारह ग्यारह बाईस, बाईस चार छब्बीस बटे दो मतलब तेरह हो गया। तो बताओ एस की वैल्यू कितनी आ गई, तेरह एक्स आ गई, कितनी आ गई, तेरह एक्स। तो बताओ हमारे पास कितना क्षेत्रफल दिया, दो बटे एक सौ सत्रह बराबर रूट में एस की वैल्यू कितनी है, तेरह एक्स। तेरह एक्स में से एक घटा दिया तो तेरह एक्स में से ग्यारह घटा दिया, मतलब तेरह में से ग्यारह घटा दिया दो एक्स हो गया, तेरह में से ग्यारह घटा दिया दो एक्स हो गया, तेरह में से चार घटा दिया तो कितने हो गए, आठ हो गए, ठीक है ना।
क्लियर। अच्छा तेरह है ना, आठ है ना, तो ये हो गया नौ। क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है। अब देखो, अब देखो क्या करें हम इसमें, हमसे पूछा है कि बराबर लंबाइयों को बताना है, कोई बात नहीं। देखिए ये आगे दो बाहर, ये आगे एक्स बाहर, एक्स उसके बाहर आ गया, ये हो गया तीन, तो ये आ गया तीन दूनी छः, सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, रूट में है तेरह, यहाँ कितना है, यहाँ है दो बट्टे एक सौ सत्रह, कोई डाउट तो नहीं है। देखिए दो से गया तीन बार, कोई डाउट। अब देखो ये कितना हो जाएगा, ये है हमारे पास थ्री एक्स स्क्वायर रूट में तेरह बराबर कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपके पास एक बटे सत्रह, एक बटे सत्रह गलत है ये, ये रूट लगा है मेरे साथियों, वही हम कहें गलती कहाँ आ रही है, रूट में एक सौ सत्रह है, ये ध्यान देना, कुछ नहीं अब तो सही है, रूट में एक सौ सत्रह है, ये है दो रूट एक सौ सत्रह, ठीक है ना। देखो इसको मैंने लिखा दो गुणा एक सौ सत्रह को लिखा मैंने नौ गुणा तेरह, कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो ये बाहर आ जाएगा पूरा, सब चीज बाहर ले लिया मैंने, बाहर ले लिया, ये बन गया एक्स स्क्वायर और दो बाहर आ गया, अंदर रह गया कौन, रूट तेरह गुणा रूट नौ, ये तो रह गया अंदर, चेक करो जल्दी, क्या यही रह गया, हाँ रह गया, तेरह से तेरह कट गया, नौ से नौ कट गया, दो से दो कट गया, एक्स स्क्वायर कितना आ गया, वन आ गया, मतलब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। तो बताओ सबसे बड़ी लेंथ कितनी है, ग्यारह रेशियो तो है, तो एक की वैल्यू कितनी है, एक है, तो ग्यारह की वैल्यू हो गई ग्यारह, तो आंसर कितना आ गया ग्यारह, तो ऑप्शन नंबर कितना हो गया, सी आंसर। कोई डाउट, चीज क्लियर है, इसको सही कर लेना हिंदी वाले, ये है दो रूट एक सौ सत्रह, इसको सही कर लेना, ठीक है ना, इंग्लिश में बिल्कुल सही है, इंग्लिश में सही है, हिंदी में थोड़ा सा सही करके चलना, ठीक है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन, अंकित मूल्य का तीस प्रतिशत, अंकित मूल्य का तीस प्रतिशत क्रय मूल्य का, क्रय मूल्य का पचास प्रतिशत के बराबर है, परसेंट से परसेंट कर दिया, जीरो से जीरो कर दिया। बताओ एम की वैल्यू कितनी हो गई, एम की वैल्यू सामने बैठी, मतलब एम की वैल्यू हो गई पांच और कॉस्ट प्राइस कितनी हो गई इसके सामने बैठी तीन। अगर यदि कोई बट्टा नहीं दिया जाता, क्या मतलब कोई भी डिस्काउंट ना दूं, मतलब मैं इसी पे बेचूं, मतलब यह है मैं पांच को पांच रुपए पे ही बेचूं, इसको कोई डिस्काउंट ना दूं बेचने पर, तो बताओ कितना लाभ होगा, कितना लाभ हो रहा है, दो का लाभ हो रहा है, कितना लाभ हो रहा है, दो का लाभ हो रहा है, किस पे, तीन पे, दो बटे तीन कितना था, छियासठ सही दो बटे तीन, ये तो है मतलब छियासठ दशमलव छियासठ परसेंट, तो ये कितना था, छियासठ दशमलव छियासठ परसेंट आंसर। कोई डाउट इसमें, कितना लाभ हो रहा है, छियासठ सही दो बटे तीन, मतलब छियासठ सही छियासठ परसेंट, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, एक हो गया, आ रहा है समय ने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका आधार चौंतीस और संगत ऊंचाई बारह सेंट बाईस सेंटीमीटर, तो एरिया इक्वल टू एक बटे दो बेस इंटू हाइट, कोई डाउट? एक बटे दो बेस कितना है चौंतीस है, हाइट कितनी है बाईस है, कोई डाउट? दो से ये ग्यारह बार ग्यारह गुणा कर ले चार, चार और तीन सात और तीन, कितना आ गया आंसर? तीन सौ चौहत्तर आंसर, कितना आ गया? तीन सौ चौहत्तर। क्लियर है, आ रहा है समझ में? चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए अनिल अकेले, अनिल अकेले किसी कार्य को करने में दो घंटे चालीस मिनट का समय ले रहा है और सुमित अकेले उसी कार्य को अनिल से आधे समय में कर रहा है, तो बताओ इसका आधा समय हो गया एक घंटा बीस मिनट, ये तो हो गया। तो कार्य को पूरा करने में सुमित को कितना घंटा लगेगा? एक घंटा, एक घंटा बीस मिनट का मतलब अस्सी मिनट लगेंगे टोटल आंसर। मतलब ये तो मुंह जवानी क्वेश्चन हो गया, इसको बताना ही नहीं पड़ा। फिर समझो क्वेश्चन है अनिल को टाइम लगा दो घंटे चालीस मिनट, अब कह रहा है सुमित को अनिल से करने में आधा समय लग रहा है, मतलब अनिल जितना काम कर रहा है ना, जितना समय ले रहा है उससे आधा समय ले रहा है कौन? सुमित ले रहा है। काम कितना है? दो घंटे चालीस मिनट, इसका आधा हो गया एक घंटा बीस मिनट। एक घंटा बीस मिनट का मतलब अस्सी मिनट में पूरा काम कंप्लीट कर देगा। कौन कर देगा? अनिल अस्सी मिनट में काम पूरा कर देगा। कोई डाउट इसमें? क्लियर है? चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए राम और रहीम की औसत आयु दस वर्ष है। रहीम, देखिए राम और रहीम की औसत आयु दस वर्ष है, मतलब औसत का मतलब दो से डिवाइड होता है, उधर पहुंच गया दो। अब क्या है रहीम, रहीम और रमेश, इसकी औसत आयु है पंद्रह, मतलब पंद्रह दूनी तीस, कोई डाउट इसमें? राम और रहे, राम और रमेश, राम और रमेश, इसकी औसत आयु है बीस, मतलब हो गई चालीस, कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है। तो तीनों में सबसे बड़ा व्यक्ति कौन है? बताओ, तीनों को मैं निकालूंगा, राम दो बार, रहीम दो बार, रमेश दो बार, दो कॉमन आगे। चलिए ये कितना है? ये है बीस, तीस, पचास, पचास, चालीस, नब्बे, क्लियर है? नब्बे बटे दो तो पता चल गया पैंतालीस। तो Ram plus Rahim plus Ramesh equal to कितना आ गया? पैंतालीस आ गया। सबसे बड़ा पूछा, मतलब रमेश कितने साल का होगा, राम और रहीम कितना है? बीस का, तो रमेश हो गया कितने का? रमेश हो गया कितने का? ये हो गया पच्चीस साल का। कितने का हो गया? पच्चीस साल का। कोई डाउट? तो सबसे बड़ा यहाँ कोई और है? तीस है। चेक कर लो भाई, माइनस करूं, पैंतालीस में से बीस गए पच्चीस, पैंतालीस में से तीस गए दस, पैंतालीस में से चालीस गए पांच, तो सबसे बड़ा पच्चीस वाला है। और सॉल्व नहीं करना, डायरेक्ट आंसर आ गया अब यहाँ से। चीज के लिए बस आपको ये देखना है, तीनों का डिवाइड करके दो से डिवाइड करके इसको माइनस करके देख लो कौन बड़ा है, अपने आप पता चल जाएगा कितना साल बड़ा है। चीज क्लियर है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पी क्यू को एक खिलौना चालीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा है। देखो पी जो है क्यू को बेच रहा है चालीस परसेंट के लाभ पे, मतलब ये सौ है तो ये एक सौ चालीस है।
फिर क्यू इसे, क्यू इसे आर को 10% के लाभ पे बेच रहा है, 10% के लाभ पर बेच रहा है, 10% के लाभ पर, तो ये हो गया कितना, चार पाँच एक सौ चौवन। कह रहा है यदि आर ने खिलौने के लिए पाँच सौ उनतीस रुपए दिए, मतलब एक सौ चौवन की वैल्यू कितनी है, पाँच सौ उनतालीस है, तो बताओ एक की वैल्यू कितनी है, पाँच सौ उनतालीस बटे एक सौ चौवन। क्लियर है? तो पूछा है पी के लिए, पी कितना है, सौ है, सौ का गुणा कर लो बस, डायरेक्ट आंसर आ गया। अब इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है। देखो दो से गया कितनी बार, दो सत्ते चौदह, दो से दो सत्ते चौदह, दो से गया कितनी बार, पचास बार, कोई डाउट? अब देखो सतहत्तर से चला जाएगा, सतहत्तर से सत्तू सत्तू उनचास, सत्तू सत्तू उनचास, सात बार चला गया, कितनी बार चला गया, सात बार, तो सात पंजे पैंतीस, तो कितना आंसर आ गया, साढ़े तीन सौ रुपये आंसर। कोई डाउट इसमें? क्लियर है? ऑप्शन नंबर कितना हो गया, फोर हो गया, साढ़े तीन सौ। चीज क्लियर है, आ रहा है समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बारह हजार आठ सौ पर दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करनी है, कितने पे, बारह हजार आठ सौ पे। क्लियर है, बारह हजार आठ सौ पे दस परसेंट है, तो दस परसेंट दस प्लस दस प्लस दस गुणा दस बटे सौ, टोटल कितना हो गया, एक मतलब इक्कीस परसेंट हो गई। कितनी हो गई, इक्कीस परसेंट हो गई दो साल के लिए। कौन सी कंपाउंड इंटरेस्ट? अगर यही सिंपल इंटरेस्ट होती तो बीस परसेंट ही होती, कोई बीस मतलब, मतलब ये कहना चाहिए दो गुणा दस बीस, लेकिन सिंपल इंटरेस्ट में ब्याज नहीं लगती ब्याज के ऊपर, कंपाउंड इंटरेस्ट में ब्याज के ऊपर ब्याज लगती है, तो इसीलिए ब्याज लगकर वो कितनी बने, इक्कीस परसेंट। तो मैं कहूँगा बस इक्कीस परसेंट निकाल लूँ मैं, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा मेरा। क्लियर है? कोई डाउट है इसमें? कोई डाउट तो नहीं है। देखो यूनिट डिजिट बन रही है आठ, यूनिट डिजिट कितनी बन रही है, आठ बन रही है। कोई डाउट कुछ है ऐसा नहीं है। बारह आठ सौ पर दस परसेंट, देखिए कोई बात नहीं, इसको देखते हैं, बारह आठ सौ पर दस परसेंट के हिसाब से कट गया बारह सौ अस्सी, बारह सौ अस्सी, फिर इस पे दस परसेंट आएगा तो एक जीरो बारह दशमलव आठ रुपये, नहीं एक सौ अट्ठाईस रुपये। ऑप्शन गलत हो रहा है इसमें, इसमें ऑप्शन गलत है, ठीक है ना। अच्छा बारह छः सौ है ये, ठीक है, बारह छः सौ रुपये है ये, बारह छः सौ है ये, कितना है बारह छः सौ, इसको सही कर लेना, बारह छः सौ है, कितना है ये बारह छः सौ, तो यूनिट डिजिट कितनी आ रही है, छः आ रही है। ऑप्शन में कौन सा है, हाँ यूनिट डिजिट छः वाला है, इसको सही कर लेना, ठीक है ना, इसको मैं सही कर दे रहा हूँ। एक बार कितना है ये, कितना है ये, बारह हजार छः सौ है, बारह हजार छः सौ है, कोई डाउट तो नहीं अब, अब तो क्लियर है भाई। इक्कीस छः कितने हो गए, इक्कीस छः हो गए छः और छः दूनी बारह, तो बारह बचा, ठीक है ना। इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस दूनी बयालीस, तो बताओ कितना हो गया, ये हो गया चार, यहाँ आ गया, बचा कितना पाँच, इक्कीस एकम इक्कीस, इक्कीस और पाँच हो गए छब्बीस, तो कितना हो गया छब्बीस सौ छियालीस रुपये आंसर। कितना आ गया, एक छब्बीस सौ छियालीस रुपये आंसर आ गया। कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर है। आगे समझने चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, देख क्वेश्चन है, आपको साफ साफ दे रखा है। क्वेश्चन पूछा है जे वन में Q P Q S T U में कर्मचारियों की कुल संख्या किसकी, पी की, पी की दे रखी है आपको 77, क्यू एस टी और यू। एक मिनट, हेलो, हाँ जी पढ़ा रहा हूँ। देखिए क्लियर है। अब देखिए क्यू के लिए कितना है, क्यू के लिए है 103, क्यू के लिए कितना है 103 है, क्यू के लिए है 103, एस के लिए कितना है, एस के लिए है 81, टी के लिए कितना है, टी के लिए है 40, यू के लिए कितना है 20 है। तो टोटल ये क्या है, ये बनेगा आपका जे वन। क्या बनेगा, जे वन। कोई डाउट? चलिए देखिए 10, 10 और 1 11, एक हासिल, 7 और 1 8, 8 8 16, 16 और 4 20, 20 और 2 22, ठीक है ना, 2 हासिल, 2 और 1 3, ये बन गया जे वन। अब देखिए अब जे टू के लिए है पी और क्यू में, पी और क्यू में जे टू के लिए क्या कर रहा है, जे टू के लिए कह रहा है पी और क्यू में कुल कर्मचारी, पी में कितना है 77 है और क्यू में है 103, कोई डाउट? ये बन गया 180। और सुनिए, और यू में, और यू में, और अब यहाँ गड़बड़ा है, यहाँ कुछ रह गया है, ठीक है ना, एक मिनट रुकिए मैं देख रहा हूँ जल्दी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। टी और यू में यहाँ क्या है, टी आना चाहिए, यहाँ आएगा टी और यू में, टी का कितना है, टी का है 40 और यू का है 20, टोटल हो गया टी प्लस यू का हो गया कितना, 60 हो गया। क्लियर है कि कुल संख्या के बीच का अंतर, इनके बीच का अंतर कितना हो गया, ये ये हो गया 120। तो हमें कंफर्म हो गया हमारे पास जे वन की वैल्यू है 321, जे टू की वैल्यू है 121, दोनों का क्या पूछा है, दोनों का सम पूछा है, तो 321 प्लस 120 कितना हो गया, ये हो गया 441 आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज क्लियर है कि नहीं? आ गया डी आई समझने। चलिए देखिए 441 क्लियर है। चलिए देखिए अगला, अगला क्वेश्चन, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे 478 में जोड़ा जाना चाहिए? भाई 478 में जोड़ा जाना चाहिए ताकि प्राप्त संख्या 5 6 12 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। मतलब यह है ये संख्या 5 6 और 12 से पूर्णतः विभाजित हो जाए, ऐसा नंबर कौन सा होगा बताओ। जब भी ऐसे क्वेश्चन आया ना, कुछ नहीं है, वो संख्याओं का ले लो एलसीएम, तो मतलब 5 6 12 का एलसीएम, 5 6 12 का एलसीएम होगा 60। कोई डाउट तो नहीं है। चलिए 478 में मैं क्या जोड़ूं कि ये 60 से डिवाइड हो जाए पूर्णतः। मतलब अगर मान लो सात छिंग बयालीस होता है, आठ छिंग अड़तालीस, गुणा कर रहा आठ का, आठ छिंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी बार पूरा डिवाइड हो जाएगा। कितना नंबर की कमी है या दो की कमी, तो क्या कहूं मैं, मैं इसमें दो जोड़ दूं, मैं इसमें दो जोड़ दूं तो ये पूर्णतः विभाजित हो जाएगा आठ से, आठ से मल्टीप्लाई करने पे। कोई डाउट तो नहीं है। आंसर कितना आ गया, दो आ गया। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए देखिए, देखिए ये भी तो कर लोगे, तीन बटे चार, पंद्रह बटे सोलह, अठारह बटे पाँच। इसका पूछा S C F. S C F क्या होता है, ऊपर वाले का एच सी एफ, नीचे वाले का एलसीएम। चलो देखो ऊपर वाले में कौन कॉमन है, एच सी एफ का मतलब तो कॉमन, कॉमन कौन है, तीन है, कौन है, तीन है। अब देखो तीन ऊपर कोई है, हाँ है, ऑप्शन नंबर एक में इसको यहीं छोड़ दो बस, क्योंकि हमें पता है एलसीएम कितना है इसका, चार सोलह पांच का एलसीएम हो गया अस्सी, अस्सी इससे भी डिवाइड है, इससे भी डिवाइड है, इससे भी डिवाइड है, चीज क्लियर है। चलिए देखिए अगला, इसको भी देखिए, देखिए देखिए उसने कहा है एक्सपेंडिचर दे रखा है आपको सब चीज का, अठारह और उन्नीस का, ठीक है ना। कह रहा है अठारह, दो हज़ार अठारह में और दो हज़ार उन्नीस में कुल व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी हुई, हमसे ये पूछा है, ठीक है ना। चलिए देखिए पहले दो हज़ार अठारह में देखूं, पूरा जोड़ना पड़ेगा मुझे, मैं आपको एक एक नंबर बता दे रहा हूँ। ये नंबर है चौबीस हज़ार, चौबीस हज़ार भाई एक के लिए मान लो दो हज़ार अठारह के लिए मैं लूँ, भाई दो हज़ार अठारह के लिए लूँ मैं चौबीस हज़ार, दो चौबीस हज़ार ये, ठीक है ना, ये हो गया चालीस हज़ार, क्लियर है। तो टोटल हो गए चौंसठ हज़ार, चौंसठ हज़ार चार हज़ार कितना हो गया, सिक्सटी एट थाउजेंड हो गया, सिक्सटी एट थाउजेंड कितना ये पंद्रह हज़ार है, ये पंद्रह हज़ार है, और ये कितना पाँच हज़ार छः सौ है। अब बस जोड़ लो जीरो जीरो छः पाँच पाँच दस और दो अठारह, ठीक है ना, आठ मतलब अठारह, छः और एक सात, सात और एक आठ, तो पता चल गया दो हज़ार अठारह में कितना है, ये है अट्ठासी हज़ार छः सौ, दो हज़ार अठारह में है ये, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है। अब देखो, अब देखो दो हज़ार उन्नीस में भाई ये है तीस हज़ार, ये है अड़तालीस हज़ार, टोटल हो गए अठहत्तर हज़ार, अठहत्तर हज़ार और ये कितना हो गया अठहत्तर हज़ार, ये हो गया आपके पास। चलिए छत्तीस सौ और अड़तीस सौ टोटल कितने हो गए बताइए, टोटल कितने हो गए छिहत्तर सौ, कितने हो गए छिहत्तर सौ, ठीक है ना। अब है पंद्रह हजार पाँच सौ, अब है पंद्रह हजार पाँच सौ, कोई डाउट? चलिए जोड़ लीजिए, एक जीरो एक जीरो, छः और पाँच ग्यारह, एक हासिल लगा दी, आठ और आठ सोलह, सोलह और पाँच हो गए इक्कीस, दो हासिल लगा दी, सात दो नौ, नौ और एक नौ, नौ और एक दस, तो ये पता चला क्लियर है। तो ये कितना है, ये है दस ग्यारह दो जीरो, कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत नहीं। बताओ क्या हो रही है भाई, साफ से पता चला है क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, साफ से पता चल रहा है वृद्धि हो रही है। वृद्धि के लिए ऑप्शन इनमें से सिर्फ एक है, ये तो होंगे ही नहीं ऑप्शन, ये तो आपका ऑप्शन होगा ही नहीं। अगर उसको छोटा कर लो और छोटा कर लो, दो जीरो से दो जीरो काट गया, क्लियर है। अगर मैं इसको काटूं दो जीरो से दो जीरो तो हमारे पास पता बचा क्या, ये बचा एक हज़ार ग्यारह माइनस आठ सौ छियासी, दो ग्यारह में से छः गए पाँच, दस में से आठ गए दो, ठीक है ना, ये आठ नौ में से आठ गए, एक सौ पच्चीस बटे कितना, आठ सौ छियासी गुणा सौ। अब देखो ये चीज क्लियर हो रहा है, ये आपके पास बच गया बारह हजार पाँच सौ, बारह हजार पाँच सौ भाग करना है किसका, आठ हजार सॉरी आठ सौ छियासी का। अब देखो जरा सोचो भाई, एक बार तो ये जाएगा नहीं, क्लियर है, एक बार तो ये जाना नहीं है भाई, दो बार जाएगा, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, भाई एक बार जाएगा नहीं तो एक बार जाएगा नहीं, कितनी बार जाएगा ये, दो बार जाएगा, तो कितना आंसर आ गया, पहला ऑप्शन क्लियर है, ये चीज क्लियर है। आगे समझने चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, एक मेज को चौबीस सौ पचास रुपए में खरीदा जाता है, फिर उसे इतने बेचा जाता है, तो लाभ कितना होगा, देखो लाभ बराबर कितना लाभ हो रहा है, ये लाभ हो रहा है जीरो, चौदह में से पांच गए नौ बचे, ठीक है ना, आठ में से चार गए चार बचे, चार सौ नब्बे का लाभ हो रहा है, किस पे हो रहा है, दो सौ पैंतालीस पर, गुणा सौ, एक जीरो लगी हुई, जीरो से जीरो काट दी, ये चला गया कितनी बार, दो बार, कितना लाभ हो गया, बीस परसेंट का लाभ हो गया आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे समझने चले देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए ये सिर्फ टू स्टार्ट हो गई यहाँ से। क्वेश्चन बारह तेरह छब्बीस बावन के एलसीएम, एलसीएम, एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात क्या होगा, बताओ इसका एलसीएम क्या होगा। तेरह कॉमन है समी में, तेरह से एक बार गया, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह चौक बावन, बताओ इसका एलसीएम कितना होगा, चार हो गया। अब बताओ इसका एचसीएफ कितना होगा, कॉमन कौन है, तेरह कॉमन है, तेरह से तेरह कट गया, आंसर कितना है, चार अनुपात एक। कोई डाउट इसमें। एचसीएफ के लिए क्या करते हैं, कॉमन वाली चीज देखो, और एलसीएम के लिए जो कॉमन है उसको रख लो, जो बचा उनका भी एलसीएम ले लो। और ये छोटा हो गया ना भाई, तेरह कॉमन था तेरह ले लिया, एक बचा, दो बचे, चार बचे, इसका एलसीएम हो गया चार, कोई डाउट, तेरह से तेरह कट गया, क्लियर है, कितना आ गया, चार अनुपात एक, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। यदि अमन अपनी सामान्य चाल से साढ़े बारह प्रतिशत कम चाल से यात्रा करता है तो वह नौ मिनट देरी से पहुंचता है। देखिए साढ़े बारह परसेंट कितना था, एक बटे आठ, क्या कर रहा है, कम कर रहा है, मतलब एन अपॉन डी से कोई चीज कमी होती है तो एन अपॉन डी से कोई चीज बढ़ती है N upon N plus D से, ठीक है ना। कितना है, एक बटे आठ है, तो बताओ कमी हो रही है तो कितना हो जाएगा, एक बटे नौ, क्लियर है। ये हो गया समय। भाई स्पीड को कम करूंगा तो समय क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। समय कितना दे रखा है, नौ मिनट, समय कितना दे रखा है, नौ मिनट, कोई डाउट है इसमें? समय कितना दे रखा है, नौ मिनट, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है। आगे समय ने समझ लीजिए इस चीज को, क्लियर है कि नहीं। रुको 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 रुको, देखिए एन अपॉन डी से कोई चीज कम होती है तो N upon N difference of D से बढ़ेगा, तो मतलब एक बट्टे आठ से चाल अगर कम हो रही है समय क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, एक बट्टे सात से समय बढ़ जाएगा। बढ़ा हुआ समय कितना है, नौ मिनट है, कितना है, नौ मिनट, नौ सत्ते तिरसठ, तो बताओ टोटल कितना समय लगेगा, टोटल समय लगेगा कितना, तिरसठ मिनट। टोटल कितना समय लगा, तिरसठ मिनट। कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है, आ रहा है समझने कैसे करना है, इसको मैंने पूरा डिटेल में समझाया, ठीक है ना। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन।
देखिए पी क्यू इतना है, क्यू आर इतना है, तो पी क्यू आर कितना हुआ? तो देखो यहाँ क्यू कॉमन है, हाँ क्यू कॉमन है, ये वाला क्यू, ये है क्यू तीन है, ये है क्यू पाँच है। तो बताओ क्या करें, यहाँ पाँच का गुणा कर दूं और यहाँ कर दूं तीन का गुणा, तो पाँच चौक बीस, पाँच या पंद्रह, तीन दूनी छः, तो आंसर कितना का बीस पंद्रह छः, बीस पंद्रह छः। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए देखिए, देखिए एक कंप्यूटर का अंकित मूल्य चौदह हजार है, विक्रय मूल्य नौ हजार सात सौ दो रुपये है, यदि तेईस प्रतिशत और बाईस वाई प्रतिशत की दो छूट दे रखा है। देखो चौदह हजार, एक छूट दे रखा है तेईस परसेंट की, तेईस परसेंट की छूट देने पे मेरे पास रह गया सतहत्तर परसेंट, कोई डाउट। दूसरी छूट है कितनी, वाई परसेंट की, बाद में माइनस कर लेंगे सौ, पहले वाई की वैल्यू निकाल ले रहे हैं फिर सौ से माइनस कर लेंगे। कितना हो गया ये अंकित मूल्य, कितना ये सेलिंग प्राइस कितनी हो नौ हजार सात सौ दो रुपये, कोई डाउट। देखिए तीन जीरो से पूरा चला गया, तीन जीरो से चला गया, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है। आगे समझने, देखिए ग्यारह से गया सात बार, ग्यारह से गया ग्यारह अट्ठे अठासी, ग्यारह अट्ठे अठासी, ठीक है ना। कितना बचा चलिए जल्दी बताइए भाई, नाइन्टी सेवन है, अठासी बचे, तो बताओ कितना बचा, कितने बचे, नौ बचे। फिर देखिए ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है ना। देखिए सात से काटे, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, चौदह सात छः बयालीस, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है। आगे समझने, कोई डाउट हो तो बताइए जल्दी, चीज क्लियर है कि नहीं, आगे समझने क्लियर है। ये कितनी बार चला गया, नौ बार, तो कंफर्म हो गया, क्लियर है, कंफर्म हो गया। ये दस ऊपर ऊपर पहुंच गया, तो ये कितना हो गया, वाई इक्वल टू हो गया नब्बे परसेंट, मतलब सौ में से मैं नब्बे परसेंट घटा दूं तो कितने परसेंट का डिस्काउंट था, दस परसेंट का डिस्काउंट था। कितने का था, दस परसेंट का डिस्काउंट। कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है। आगे समझने चले देखिए अगला क्वेश्चन। एक व्यापारी एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है यदि वह क्रय मूल्य के आधे मूल्य पर खरीदता है। देखो सीपी और एसपी अभी है सौ रुपये, फिर एक सौ बीस परसेंट लाभ पे बेच रहा है, मतलब एसपी हो गई एक सौ बीस। यदि वह क्रय मूल्य के एक सौ आधे मूल्य पे खरीदता, अब कितने पे खरीद रहा है, आधे मूल्य पे खरीद रहा है। क्लियर है, क्लियर है। अब सेलिंग प्राइस कितनी है, पचास। अगर और पहले वाले विक्रय मूल्य पर ही मैं बेचता, मतलब एक सौ बीस में ही बेचता, तो बताओ कितना लाभ होता, कितना लाभ हो रहा है, सत्तर का लाभ हो रहा है, किस पे, पचास पे, किस पे, पचास पे, इंटू सौ। कोई डाउट तो नहीं है। जीरो से जीरो गई, पाँच से चला गया दो बार, सात दूनी चौदह, कितने का लाभ हो रहा है, एक सौ चालीस परसेंट का लाभ हो रहा है। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। आगे समझने, क्लियर है ये चीज। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए।
बारह और पच्चीस के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का औसत बारह और पच्चीस, तेरह आ गया, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह हो गया, अठारह, उन्नीस हो गया, ठीक है ना, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस हो गया, और कोई है नहीं, चार से डिवाइड करना। क्या ये आप कर नहीं पाओगे? क्या ये आप लोग नहीं कर पाओगे? बहुत इजी क्वेश्चन हो गया अब तो, ये क्लियर है, जोड़ के चार से डिवाइड कर लो, ठीक है ना। आगे समझने, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको आ जाएगा, क्लियर है। चलिए देखते हैं फिर, 96 ऑफ 10, 96 ऑफ 10 minus 40 minus 40 plus 19 plus 19 divide 70 plus 40 minus 22, bracket बंद कर दिया, मतलब ये वाला छोटा। फिर है 70, 70 प्लस 40 माइनस 22 भाग 3 भाग 4। क्या कर नहीं पाओगे? क्या ये क्वेश्चन हो नहीं पाएगा? जल्दी बताइए। आपको पहले ये पूरा, पहले ये वाला पूरा सॉल्व करना है डिवाइड के साथ, फिर डिवाइड आ जाएगा, फिर डिवाइड करना है चार का, आपके पास दे रखा है साफ साफ, ठीक है ना। आप ये लोग कर लोगे कि नहीं कर पाओगे? चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है ना। आपके लिए ये होमवर्क है कि आप इस क्वेश्चन को करिएगा। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, मतलब ज़्यादा टफ नहीं है, नॉर्मल कैलकुलेशन है, ठीक है ना। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए राजीव नौ प्रतिशत के लाभ पर मोहन को एक पुस्तक बेचता है, तो राजीव जो है बेच रहा है किसको? मोहन को, मोहन को। ये सौ है, एक नौ परसेंट लाभ पर बेच दिया। मोहन इसे गोपाल को, मोहन इसे गोपाल को, गोपाल को तेरह परसेंट के लाभ पे, तेरह परसेंट के लाभ पर, तेरह परसेंट के लाभ पर बेच दिया। यदि गोपाल इसके लिए इतना भुगतान करता है तो राजीव का भुगतान कितना, मतलब इसकी वैल्यू दे रखे कितनी, बारह हजार तीन सौ सत्रह। तो मैं कहूंगा इसकी वैल्यू दे रखे कितनी, बारह हजार तीन सौ सत्रह। तो मतलब एक की वैल्यू कितनी हो गई, एक की वैल्यू हो गई बारह हजार, बारह हजार तीन सौ सत्रह, बारह हजार तीन सौ सत्रह गुणा सौ बटे कितना, एक सौ नौ गुणा एक सौ तेरह। हमें क्या पूछा, हमसे पूछा राजीव की वैल्यू, मतलब सौ की वैल्यू पूछे, सौ का गुणा और कर दूं, तो ये अब किसका आ गया, ये आ गया राजीव का। क्या नहीं कर पाओगे इसको, बताइए, क्या कर लोगे इसे? आराम से हो जाएगा, ठीक है ना, कैलकुलेशन है और कुछ भी नहीं है, आराम से हो जाएगा, मैं, मैं पूरा कह रहा हूँ, ठीक है ना। देखो नौ तीन सत्ताईस शायद पूरा कट गया, तो बताओ राजीव के लिए मूल्य कितना आ गया, दस हजार आंसर कितना आ गया, दस हजार। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। ऑप्शन नंबर क्या आ गया, चार आ गया, ये पूरा कट जाएगा, बारह हजार तीन सौ सत्रह इसका मल्टीपल दिखाई दे रहा है मुझे, ठीक है ना, चीज क्लियर है। अगला देखिए, देखिए नीचे दिए गए वृत्त आलेख में एक वर्ष में छह कंपनी द्वारा निर्मित ट्रकों की संख्या को दर्शाया गया। इन सभी छह कंपनी द्वारा कुल निर्मित ट्रक दो हज़ार एक सौ नब्बे हैं। इनमें से किसी एक विशिष्ट कंपनी द्वारा निर्मित ट्रकों की संख्या को इन सभी छह कंपनियों द्वारा निर्मित कुल दो ट्रकों के सापेक्ष डिग्री में दर्शाया गया है। एल, एन और क्यू द्वारा निर्मित ट्रकों की संख्या एम और आर द्वारा निर्मित ट्रकों की संख्या से में से कितना प्रतिशत अधिक है? दो, वो है डिग्री, कितना परसेंट अधिक है ये पूछा है साफ साफ, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना। चलो देखो भाई, मैं कहूँ पूरा डिग्री कितना, 360 का, 360 की वैल्यू है 2190, एक की वैल्यू आ जाएगी 2190 बटे 360, ये आ गई एक डिग्री। एक एक चीज समझना, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, क्लियर है। पूछा क्या है, एल एन और क्यू का, एल हमसे पूछा एल एन और क्यू का। चलिए एल का कितना है, एल का है 180, एल का कितना है 180, एन का, एन का कितना 72, एन का है 72, और क्यू का, और क्यू का है 15, और क्यू का कितना है 15, तो ये हो गया कितना 7, ये हो गया 8 और 8 16, ये हो गया two seventy, two sixty seven. तो बताओ पता चल गया two sixty seven, two sixty seven ratio. चलिए अब आइए किस पे, एम और आर पर। एम कितना है, एम है 36, आर कितना है 33, तो ये कितना हो गया, ये हो गया 9, ये हो गया 9, ये हो गया 6, ये कितना 69 है, ये कितना है 69। की कुल संख्या से कितना अधिक है 69, क्या ये अधिक है? हाँ अधिक है। अब देखो अगर मैं इसको डिग्री लेके चलूं कि अगर ये इतना डिग्री तो गुणा भी इसका दो हजार, दो हजार एक सौ नब्बे बटे तीन सौ साठ का यहाँ भी गुणा होगा, इसका भी यहाँ गुणा कट जाएगा ना, नहीं ये तो आपस में कट गया तो कोई मतलब नहीं रहा इसको यहाँ चेंज करने का। चीज क्लियर है। बस ये पूछा कितना अधिक है, तो बताओ अधिक कितना है, 7 में से 1 गया 6, कहाँ लिखें इसको हटा देना क्योंकि अब इसका कोई मतलब ही नहीं है। 7 में से 1 गया 6, 6 में से 6 गए 0 1, किससे अधिक है 61 से इंटू 100। बताओ कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। आगे समझने तो देखो ये कितनी बार गया, एक बार चला गया पूरा, क्लियर है। तो ये एक बार गया, 106 में से 61 गए तो बचे कितने 5, और ये हो गए 4, एक जीरो और उतार ली, ठीक है ना। तो देखो आठ छह अड़तालीस, आठ छह अड़तालीस, तो 8 बार जाएगा, आठ छह अड़तालीस, आठ छह अड़तालीस, आठ छह अड़तालीस हो गई आठ सौ छियासी अट्ठासी, ठीक है ना। और कितनी बार जाएगा ये, से कितने प्रतिशत अधिक है, से कितने प्रतिशत अधिक है। देखो एल एक बार चेक कर लो, एल की है 180, ठीक है, एन की कितनी है, एन की है 72, ठीक है, क्यू की कितनी है, क्यू की है 15, ठीक है, ठीक है 267, ठीक है। अब यहाँ दे रखा है एम और आर का, कहीं देख तो लो, कहीं कुछ तो नहीं दे रखा गलती से। एल एन क्यू सही है, एम और आर, एम का कितना है, एम का है 36 और आर का है 33, आर का ये है ना, एम और आर तैतीस, नौ छः, sixty nine, sixty nine, sixty nine, अरे ये गलती हो गई, 69 है मेरे साथी, ये गलती हो गई, सिक्सटी नाइन है ये, इसको मैं पूरा लिख दे रहा हूँ फिर से, ठीक है ना। ये कितना सिक्सटी नाइन है, कोई डाउट तो नहीं है। तो टू सिक्सटी सेवन में से सिक्सटी नाइन घटा लो, सत्रह में से नौ गए तो कितने बचे, आठ, ठीक है ना, क्लियर है, आगे समझने। ये हो गया पंद्रह, पंद्रह में से छह गए नौ, क्लियर है। ये हो गया एक, वन नाइन्टी एट अधिक है किससे, सिक्सटी नाइन से, इंटू सौ, सौ कर लिया, ये चला गया कितनी बार, एक बार ही गया, कितनी बार गया, एक बार, तो ये चला गया दो बार, नौ दूनी अठारह, तो दो बार चला गया, देखो दो बार अब आ गया, अब इसमें से बिल्कुल सही है। अब ये दो बार जाएगा, दो बार जाएगा तो नौ दूनी अठारह, छह दूनी बारह और एक तेरह, ठीक है, तीन बार ये जाएगा नहीं, आठ में से आठ गए जीरो, नौ में से तीन गए छः, एक जीरो और उतार ले, ठीक है ना, तो दो तो ये कंफर्म हो गया, दो ये आ गया। अब देखो ये कितना है, सिक्सटी नाइन है, अगर इसको दस बार भी गुणा करूं तो सिक्सटी सिक्स नाइन्टी हो गया, कितनी बार जाएगा ये, नौ बार जाएगा, तो ऐसा कोई ऑप्शन में है? हाँ, और अच्छा इसको आठ बार भी देख लेते हैं, नौ अट्टे बहत्तर, सात, आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस और सात कितने हो गए, तिरपन, हाँ कितनी बार चला गया, आठ बार, तो पता चल गया टू एट आ गया, तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा हो गया, दो हो गया। ये चीज़ क्लियर है, आगे समझने कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज़ क्लियर है, आ रही समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए चक्रवृद्धि वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की किस वार्षिक दर पर बीस हजार की धनराशि एक वर्ष छह माह में अर्धवार्षिक रूप से इतने रुपए हो जाएगी। देखो समझो भाई, अभी मेरे पास है बीस हजार रुपये, ये हो गया कितना, तेईस हजार एक सौ बावन दशमलव पचास, कोई डाउट, पॉइंट हटा के नीचे आ गया जीरो, समझो एक एक चीज, जीरो से जीरो गए, जीरो यहाँ आ गई, तो ये हो गया दो लाख, ये कितना हो गया दो लाख, ये हो गया दो लाख, इसको लिख लो दो लाख इकतीस हजार पाँच सौ पच्चीस। कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है। अब देखो ये अर्धवार्षिक रूप से कह रहा है, मान लो अर्धवार्षिक रूप में क्या होता है, समय का दो गुना हो जाता है, समय का दो गुना लेके चलूं तो ये बन गया तीन साल, मतलब ये है इसको तीन साल में है, ये कितनी साल का है, तीन साल का है। मुझे चाहिए एक साल का, एक साल का क्या कहता है, एक साल का कहता है वन ईयर का क्या कहता है ये, ये है रूट क्यूब रूट लगा देना। अब क्यूब रूट के लिए यहाँ आ जाए या तो नौ आठ हजार आ जाए, क्लियर है, तो ये बन जाएगा इक्कीस का, ये क्या बन जाए नौ हजार दो सौ इकसठ बन जाए, मतलब इक्कीस का क्यूब बन जाए। क्या ऐसा बन सकता है, बस ये चेक करना है, ठीक है ना। अब देखो पच्चीस से काटा मैंने आठ बार, तो ये हो गया आठ हजार, हाँ बन रहा है, ठीक है ना। पच्चीस से गया पच्चीस नम्मा दो सौ पच्चीस, हाँ चला जा रहा है पच्चीस, ठीक है ना, ये हो गया छः, पच्चीस दूनी पचास, हाँ जा रहा है पचास, पंद्रह बचा, फिर रह गए दो, पच्चीस छः डेढ़ सौ, पच्चीस एकम पच्चीस बन गया, बन गया। ये हो गया क्या, ये हो गया बीस का क्यूब, ये हो गया क्या इक्कीस का क्यूब। तो हमें पता चल गया कितनी ब्याज खा रहा हूं, एक ब्याज खा रहा हूं किस पे, बीस पे इंटू सौ, तो ये कितना बन गया, पांच परसेंट बन गया। लेकिन हमें उल्टा चलना, तो ये कितना हो जाएगा, दो का गुणा यहाँ होगा, क्योंकि वहां क्या हुआ है, आधा हुआ है ना, वहां तो डिवाइड हुआ तीन साल में, वहां आधा हुआ है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ गुणा हो जाएगा, पांच गुणा दो कितना आ गया, दस वर्ष आंसर, मतलब टेन परसेंट। कितना आ गया, टेन परसेंट। ये चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है इसमें, क्लियर है। समझो भाई यहाँ पांच परसेंट था, तीन साल के लिए साफ साफ पता चल रहा है, साफ साफ पता चल रहा है। एक चीज समझते जाओ, पांच परसेंट है तीन साल में, ये कौन सा है, ये इसका आधा हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, दो गुना ही तो होना चाहिए, जब ये आधा हुआ तो इसका दो गुना होगा। चीज क्लियर है, आगे समझने चले देखिए अगला question, question number thirty one, चावल के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि होती है, मतलब एक बटे दस, भाई वृद्धि हो रही है, ठीक है ना। हमें खपत में कितनी कमी करनी चाहिए जिससे चावल पे होने वाला व्यय, मतलब वही चीज होगी, एन अपॉन डी से कोई चीज बढ़ रही है तो कितने से कमी होगी, N upon N plus D से कम होगा। चलिए कितने से कम हो जाएगा, एक बटे ग्यारह, एक बटे ग्यारह का मतलब कितना होगा, सौ बटे ग्यारह परसेंट की क्या होगी, कमी होगी आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है? है ऐसा ऑप्शन? हाँ है, ऑप्शन नंबर एक। चीज क्लियर है, आ रहा है समझने, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है साफ साफ दे रखा है, ठीक है ना। क्वेश्चन है सोसाइटी आर की कुल जनसंख्या, सोसाइटी आर की कुल जनसंख्या तीन सौ अस्सी और एक सौ बीस, तीन सौ अस्सी और एक सौ बीस कितना हो गया पाँच सौ। तो पता चल गया सोसाइटी आर में कुल जनसंख्या कितनी है पाँच सौ। सोसाइटी पी में महिलाओं की संख्या, महिलाओं की संख्या किसमें, पी में महिलाओं की संख्या कितनी है तीन सौ बीस, कितनी है तीन सौ बीस। पूछा है इसके बीच का अंतर कितना है, क्या पूछा है इसके बीच का अंतर कितना है, तो बताओ इसके बीच का अंतर कितना है एक सौ अस्सी, कितना है एक सौ अस्सी आंसर। कोई डाउट इसमें, क्लियर है? आगे समझने, ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर एक आ रहा है समझने, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। अगला देखिए, देखिए यदि दो संख्याओं का एलसीएम बहत्तर, उनका गुणनफल सत्रह सौ अट्ठाईस है, उन संख्याओं का एचसीएफ कितना होगा। समझो दो गुणनफल दे रखा है, मतलब ए इंटू बी दे रखा है सत्रह सौ अट्ठाईस, एच सी एफ एलसीएम कितना बहत्तर है, ये क्या निकल कर आएगा, ये निकल कर आएगा क्या एचसीएफ। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब देखो भाई ऑप्शन से भी मैं कहूँ चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, ये एक बार ही आएगा, ये दो दूनी चार, दो दूनी चार, यूनिट डिजिट क्या है? चार है तो चार दूनी आठ, ऑप्शन क्या आ गया? चार आ गया, मतलब तीसरा आ गया। कितना? चौबीस। क्लियर है, समझ नहीं आया भाई? बहत्तर को मैं गुणा करूं इन सभी से कर करके देखूं क्या ये आंसर नहीं आएगा? यही आएगा। बात तो एक ही है भाई, अठारह आठ दूनी सोलह नहीं आ रहा, ये एक का गुणा हो रहा बहत्तर बन रहा है, ये दो दूनी चार एक है तो बचा कौन सा? चौबीस, तो चार दूनी आठ आठ बन रहा है कि नहीं बन रहा? हाँ बन रहा है, तो ऑप्शन नंबर कितना हो गया? तीसरा हो गया। चीज क्लियर है, आगे समझने चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है जे बटे चार इक्वल टू के बटे पाँच इक्वल टू एल बटे तीन। ये है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना, किसी भी वेरिएबल के नंबर अपॉन में चले जाए, मतलब किसी भी वेरिएबल के नीचे कोई भी संख्या दे रखी है तो वही वेरिएबल उसका नंबर बनाता है। मतलब जे का मान कितना है? जे का मान है चार, के का मान है पाँच, एल का मान है तीन। कोई डाउट? तो पूछा L plus J, L, L plus J कितना है? सात, सात का स्क्वायर उनचास, ठीक है। J plus K, J plus K पांच और चार नौ, नौ का होल स्क्वायर कितना हो गया? इक्यासी, ठीक है। अब कौन सा है? K plus L, K, K plus L पांच और तीन आठ, आठ का स्क्वायर कितना हो गया? चौसठ। तो आंसर कितना? उनचास इक्यासी चौसठ, उनचास इक्यासी चौसठ। क्लियर है, आगे समझने चलिए अगला देखिए। देखिए मियाँ और रिया अकेले, मियाँ और मियाँ और रिया अकेले काम को पंद्रह दिन और दस दिन में पूरा करते हैं। चलिए एलसीएम आ गया तीस, पंद्रह दूनी और दस दिया। अब क्वेश्चन कह रहा है मियाँ ने अकेले कार्य शुरू किया, भाई मियाँ ही अकेला कार्य कर रही है, और पांच दिन बाद रिया उसके साथ आ गई। इसका मतलब यह है रिया ने री सॉरी मियाँ ने कार्य शुरू किया है, ठीक है ना, पांच दिन बाद रिया आ रही है तो पांच दिन बाद ही तो आ रही है, मतलब पांच दिन तक काम किसने किया है? मियाँ ने किया है। तो पांच दिन तक पहले काम करा लो, दस काम, दस काम कर लिया, बचा कितना? बीस। अब ये भी इसके साथ आ गई, ये भी इसके साथ आ गई। अब पूछा है तो कार्य पूरा होने तक एक साथ रहेगी। अब कार्य पूरा होने तक एक साथ रहेगी तो कार्य कितने समय तक और चला, मतलब कार्य कितने समय तक चला, काम कितना है बीस, दोनों मिलके एक दिन में काम कितना करेंगे आप? पांच करेंगे तो छह, तीस बटे तीस बटे पांच कितना आ गया? छह दिन। कितना आ गया? छह दिन। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है? कितना आ गया? छह दिन। ये चीज समझ में आ गया, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है? क्लियर है? कोई डाउट क्लियर है? मियाँ ने अकेले कार्य शुरू किया, मियाँ एंड रिया पंद्रह और दस, एक मिनट स्टार्ट अलोन। मियाँ ने पाँच दिन बाद ज्वाइन कर लिया, पाँच दिन बाद पाँच दिन दस, दस काम हो गए बीस, ज्वाइन हो गया। कार्य कितने समय तक चला?
अच्छा पाँच है ना यार, अच्छा ये तीस नहीं है, सॉरी, काम तो शेष ही है ना, काम तो शेष है बीस, बीस बटे पाँच कितना गया चार दिन। तो बताओ कितने दिन तक काम चला, चार दिन तक काम चला। कितने दिन तक काम चला, चार दिन तक। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं भाई, शेष काम तो बीस है ना, बीस बटे पाँच, ठीक है ना, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए देखिए अगला question, question number thirty six. एक समूह में तीन सौ पुरुष हैं, ठीक है, उनके पास तीस दिन का खाना था, तीस पुरुष हैं, उनके पास तीस दिन का खाना था। दस दिन बाद, दस दिन बाद मतलब दस दिन तक तीन सौ आदमियों ने काम किया, दस दिन तक तीन सौ आदमियों ने काम किया। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत नहीं। समूह में सौ पुरुष और शामिल हो गए, पहले तीन सौ, अब सौ पुरुष आ गए तो टोटल हो गए चार सौ। तो पूछा शेष भोजन कितने दिन चला, तो डी की वैल्यू पूछी, ये तो पूछिए टाइम एंड वर्क में, क्लियर, एमडीएच वाला फॉर्मूला है। देखिए इसको मैं यहां लाऊंगा, तीन सौ कॉमन ले लिया, तीस माइनस दस हो गए बीस, तो तीन सौ गुणा बीस बराबर चार सौ गुणा डी। कोई डाउट, दो जीरो से दो जीरो गई, ठीक है ना, चार से गया पांच बार, पांच से गया पंद्रह, तो कितना आंसर आ गया पंद्रह दिन और सामग्री चलेगी। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है, आगे समझने। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए एक व्यक्ति शुरुआती 25 किलोमीटर की दूरी 60 मिनट में, अगले 38 किलोमीटर की दूरी 30 मिनट में तय करती है, तो औसत चाल, औसत चाल क्या होती है, औसत दूरी बटे औसत समय। औसत दूरी है 25 किलोमीटर प्लस 38 किलोमीटर, समय कितना 60 मिनट का मतलब एक घंटा, 30 मिनट का मतलब आधा घंटा, एक घंटा प्लस आधा घंटा मतलब डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा लिख लिया मैंने। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए कोई डाउट, आठ पाँच तेरह है तो ये हो गया सिक्सटी थ्री। ये चीज़ क्लियर है कि नहीं, ये चीज़ क्लियर है कि नहीं जो मैं लिखा हूँ मैं, कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई। 25 किलोमीटर ये, 38 किलोमीटर ये, इसके लिए लग रहा है 30 मिनट, इसके लिए लग रहा है 60 मिनट, तो कुल समय 60 30 90 मतलब डेढ़ घंटा। चीज़ क्लियर है। आगे समय आठ पाँच तेरह, तीन और तीन छः, बटे में कितना पंद्रह है, ऊपर लिख दिया मैंने कितना दस। कोई डाउट, पाँच से गया तीन बार, पाँच से गया दो बार, तीन से गया तीन दूनी छः, तीन एक हम एक, इक्कीस गुणा दो कितना गया बयालीस किलोमीटर प्रति घंटा आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। आंसर कितना होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा। चीज क्लियर है। चलिए देखिए अगला, बारह एम एम व्यास वाले एक वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा। भाई सर्कल है पाई आर स्क्वायर, क्लियर, पाई को पाई छोड़ दो, ये होगा बारह, तो बारह का होल स्क्वायर कितना हो गया है ना, बारह का। अच्छा देखो ये बारह एम एम क्या है भाई, ये है व्यास, तो बताओ त्रिज्या आर इक्वल टू कितना होगा, व्यास बटे दो, तो कितना होगा छह एम एम हो गया, कितना होगा छह एम एम। कोई डाउट, छह का होल स्क्वायर छत्तीस पाई आंसर, कितना होगा छत्तीस पाई आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए देखिए, देखिए देखिए पैरेलल पैरेललोग्राम समांतर चतुर्भुज की भुजाएँ कितनी है, बारह और पाँच है। यदि उसमें से एक डायगोनल कितना है, तेरह है, तो उसका एरिया कितना होगा। जल्दी करिए इस क्वेश्चन को, करिए इसे जल्दी करिए, करिए इस क्वेश्चन को जल्दी। कैसे करेंगे मैं लिख दे रहा हूं, आप सुनिए। क्वेश्चन है the the two adjacent side of parallel. Question है समांतर चतुर्भुज की दो संगत भुजाएँ 12 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर है, यदि इनमें से एक विकर्ण 13 सेंटीमीटर लंबा है तो उस समांतर चतुर्भुज का एरिया कितना होगा। जल्दी करिए इस क्वेश्चन को, जल्दी करिए, जल्दी करिए। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके ओके ओके, ठीक है, ठीक है, ओके, ठीक है, चलिए चलिए देखिए, देखिए क्वेश्चन है पैरेललोग्राम। भाई पैरेललोग्राम पहले समझो क्या होता है। ये है आपका पैरेललोग्राम जिसकी, जिसकी आमने सामने की भुजाएँ क्या होती हैं, ये हो गई समांतर, ठीक है ना, ये क्या हो गई, समांतर होती हैं आमने सामने की भुजाएँ। अब देखो क्वेश्चन है, ये अगर 12 है तो ये कितनी है, 5, इसका विकर्ण कितना है, ये विकर्ण कितना है, विकर्ण कितना है आपके पास 13। तो ये क्या बन गया, समकोण त्रिभुज, 5 12 13, समकोण त्रिभुज बन गया कि नहीं बन गया, कोई डाउट तो बताओ। अगर मैं एक का ही निकाल लूँ एरिया, दूसरे का क्या कर लूँ, गुणा कर लूँ, तो पूरे का एरिया निकल जाएगा। ये है एक समकोण त्रिभुज, ये भी क्या है, एक समकोण त्रिभुज, तो पता चल गया एरिया कितना होता है, एक बटे दो बेस इंटू हाइट, ये तो होता है आंसर। लेकिन यहाँ कितने हैं, दो हैं, तो दो का गुणा कर दिया, दो से दो कर दिया, तो बेस इंटू हाइट का गुणा कर लूँ बस, चीज क्लियर है, बेस इंटू हाइट का गुणा कर लूँ, ये चीज क्लियर है। आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है ये चीज, क्लियर है कि नहीं, जल्दी देखिए, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए ठीक है भाई, विकर्ण से मतलब नहीं है हमें, ये याद रखना। चलिए ठीक है, अब देखो बेस इंटू हाइट हमारी, तो बेस इंटू हाइट ये हो गई पाँच और बारह, तो कितना हो गया, ये हो गया कितना, पाँच गुणा बारह, मतलब बारह पंजे साठ, तो कितना आंसर आ गया, बारह पंजे साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। चीज क्लियर है, समझिए जल्दी समझिए, क्लियर है ये चीज, आगे समझने। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इसका सेकंड शिफ्ट का भी लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है जी नौ जी प्लस टू एच बटे नौ जी माइनस टू एच बराबर नौ बटे दो है। इसका गुणा करा मैंने, नौ दूनी अठारह, ठीक है ना, अठारह नंबर नंबर इक्यासी, भाई इक्यासी में से अठारह गए तो ये जी की वैल्यू है, ग्यारह में से आठ गए तीन, सात में से एक गया छः, तो ये हो गई जी की वैल्यू, ठीक है ना, बराबर में। देखिए दो दूनी चार, नौ दूनी अठारह, ये प्लस होगा, ठीक है ना, ये क्या होगा प्लस होगा, क्योंकि उधर जाके प्लस हो रहा है ये वैल्यू, समझना। दो दूनी चार, नौ दूनी अठारह, अठारह प्लस चार कितना होगा बाईस, ये होगा बाईस, बाईस एच हो गया, कितना का होगा बाईस एच। तो उसने पूछा जी और एच का मान कितना होगा, जी का मान कितना बाईस, जी का मान कितना बाईस, एच का मान कितना है तिरसठ, तो एच का मान कितना है तिरसठ, तो आंसर कितना का बाईस अनुपात तिरसठ, कितना है बाईस अनुपात तिरसठ। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। चलिए अब थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। चलिए क्वेश्चन है, एक आदमी ने बाईस सौ रुपए में एक पुराना प्रिंटर खरीदा और मरम्मत में आठ सौ रुपए खर्च कर लिए, तो टोटल उसका बाईस सौ प्लस आठ सौ टोटल हो गया तीन हजार रुपये। इसका क्या हो गया कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस हो गया तीन हजार। हमें बताओ सेलिंग प्राइस कितने, छत्तीस सौ, मतलब छह सौ रुपये का मैंने प्रॉफिट कमाया, किस पे, तीन हजार पे, इंटू सौ, दो जीरो से दो जीरो गया, जीरो से जीरो गया, तीन से चला गया कितनी बार, तीन से चला गया कितनी बार, बीस बार। आंसर कितना आ गया, बीस परसेंट का लाभ हुआ। कितने का लाभ हुआ, बीस परसेंट का लाभ हुआ। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। अगला देखिए, देखिए एक हवाई जहाज 400 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक निश्चित दूरी 8 घंटे में तय करती है, समान दूरी 5 घंटे में तय करती है, तो हवाई जहाज की चाल कितनी होगी, हवाई जहाज की चाल कितनी होगी। चलिए देखिए, एक हवाई जहाज 400 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 8 घंटे, तो बताओ 8 घंटे के साथ आठ चौक बत्तीस, तो ये होगा बत्तीस सौ, बत्तीस सौ तो हो गई दूरी, बत्तीस सौ किलोमीटर। अब कह रहा पांच घंटे में तय करे, पांच घंटे में तय करे, पांच से चला गया दो बार, बत्तीस गुणा दो कितना हो, चौसठ, एक जीरो हो गई, तो आंसर कितना है छह सौ चालीस किलोमीटर प्रति घंटा आंसर। कोई डाउट इसमें, चीज क्लियर है? आगे समझने, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए एक विद्यालय के छात्रावास में नब्बे छात्रों की दूध छात्रों की दूध की मासिक खपत एक सौ तिरासी लीटर है। यदि दूध का मासिक राशन बढ़ाकर 915 लीटर कर दिया जाए तो छात्रावास में कितने छात्रों को ठहराया जा सकता है? उसने पूछा है खपत वही रहेगी, याद रखिए खपत वही है। देखो नब्बे छात्र हैं, दूध की मासिक खपत कितनी है, 183 है। यदि दूध का मासिक राशन बढ़ाकर 915 लीटर कर दिया जाए, ठीक है ना, देखिए नब्बे की मासिक खपत कितनी है? 183। भाई कार्य है ना ये 183। पूछा है 915 लीटर कर दूं मैं, कितना कर दूं? 915 लीटर, तो कितने छात्रों को ठहरा जाता, मतलब एक्स की वैल्यू पूछा है। क्या कोई दिक्कत इसमें, कोई डाउट तो नहीं है? क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? पाँच या पंद्रह, आठ पंजे चालीस, पाँच या पंद्रह, आठ पंजे चालीस, चार, ये चला गया कितनी बार? पाँच बार। तो x की वैल्यू कितनी हो गई? नौ पंजे पैंतालीस, कितना आ गया? साढ़े चार सौ, कितना आ गया? साढ़े चार सौ। तो आंसर कितना आ गया? साढ़े चार सौ। चीज़ क्लियर है। इसको आप करिए एम डी एच से, किससे करेंगे? एम डी एच से, ठीक है ना। नब्बे छात्र ऊपर आ गए। भाई दूध खपत हो रही है, मतलब मैं खा रहा हूं, मेरा हाथ जहां यूज हो गया वो बन गया कार्य। कार्य कितना? 183 लीटर है, ठीक है ना। चीज क्लियर है। पूछा कितने स्टूडेंट के लिए 915 लीटर हो जाएगा, तो बस ये निकाल दिया मैंने। चीज क्लियर है। अगला देखिए, देखिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा है निम्नलिखित दंड आलेख में एक क्लास के 30 छात्रों को जन्मदिन के महीनों को दर्शाया गया है। कितने छात्रों को जन्मदिन जुलाई और नवंबर के दौरान आते हैं? जुलाई एरिया और नवंबर ये इसके दौरान आ रहे हैं, तो बताओ इसके दौरान कितने हो गए, इसके दौरान स्टूडेंटों की संख्या कितनी है? देखिए तीन छः नौ, नौ और एक दस, दस और दो बारह, बारह और एक तेरह, तो कितना आ गया? तेरह आंसर। कितना आ गया? तेरह आंसर। कितना आ गया? तेरह। कोई डाउट इसमें? कितने स्टूडेंट हैं ऐसे? तेरह स्टूडेंट है। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। आगे समझने, अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। एक वस्तु के मूल्य में पांच परसेंट की वृद्धि हो जाती है, पांच परसेंट की वृद्धि हो जाती है, फिर दस परसेंट की कमी हो जाती है, प्लस माइनस माइनस हो गया, ये होगा पांच गुणा दस बटे सौ। कोई डाउट? जीरो से जीरो हो गया, ये कितना? जीरो पॉइंट फाइव, ये कितना हो गया? पांच, माइनस के पांच, ठीक है ना, माइनस के पांच, माइनस के जीरो पॉइंट पांच, कोई डाउट? माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस के पांच पॉइंट पांच, माइनस क्या शो करता है? माइनस शो करता है क्या? कमी। तो बताओ कितने की कमी है? पांच दशमलव पांच परसेंट की कमी है। फॉर्मूला कौन सा है? कुछ नहीं है, फॉर्मूला है x plus y plus x y बटे सौ, ये तो फॉर्मूला है। बस पहले में वृद्धि मतलब प्लस है, ये दूसरी कमी है मतलब कमी है मतलब माइनस एक्स, ये माइनस हो गया, प्लस माइनस क्या हो जाएगा? ये दोनों क्या है? मल्टीप्लाई, प्लस माइनस दोनों, plus minus minus, minus plus minus, ऐसे किया मैंने, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है, आ रहा है समझ में। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। आठ आदमी प्रतिदिन आठ घंटे काम करके, आठ आदमी प्रतिदिन आठ घंटे काम करके आठ दिनों में चौसठ कुर्सियां बनाते हैं, तो चार आदमी प्रतिदिन चार घंटे काम करके चार दिनों में कितनी कुर्सियां बनाएंगे? क्लियर है, कोई डाउट इसमें? अब तो क्लियर है। देखो ये चला गया पूरा, चार से चला गया कितनी बार? दो बार, दो से चला गया दो बार, तो x की वैल्यू चार दूनी आठ, तो कितना आंसर आ गया? आठ आंसर आ गया। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए।
क्वेश्चन, 30 सेंटीमीटर त्रिज्या और 34 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा? बेलन का वक्र, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा? जल्दी बताइए। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर एच होता है, क्या नहीं कर पाओगे? दो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रख लो, आर कितना है 20 सेंटीमीटर त्रिज्या है, ऊंचाई है 34, क्या नहीं कर पाओगे? क्या नहीं कर पाओगे? कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए देखिए ये कितना है, ये है 44, ये कितना है, ये है 68, तो ये हो गया 44 गुणा 68, आठ चौक बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस, छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस और दो छब्बीस, तो ये हो गया दो नौ नौ दो। किससे डिवाइड करना है? सात से डिवाइड करना है, सात के इक्कीस, ठीक है ना, सात के इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, एक, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, पाँच, आठ सत्ते छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, क्लियर, आठ सत्ते छप्पन, तीन, फिर दो, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, ऐसा ऑप्शन में है? हाँ देखो ऐसा ऑप्शन में कौन सा है, ये दो है ना, ठीक है, दो, चीज क्लियर है। तो एक बार पता चल गया कितना बन रहा है हमारे पास, 428 बन रहा है लास्ट में, कितना बन रहा है 428। ऑप्शन नंबर कौन सा है, चार सौ, चार सौ अट्ठाईस बन रहा है ना, 428 वाला कौन सा है, 428, 30 सेंटीमीटर, अच्छा तीन दशमलव एक चार का प्रयोग करना है, तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कर लो, इसका प्रयोग कर लो बस, दो गुणा तीन दशमलव एक चार गुणा पाई की वैल्यू कितनी है इतनी, आर की वैल्यू है बीस गुणा ये हो गया चौंतीस। अब करना है पॉइंट हटा के यहाँ हो गई दो जीरो, ये चला गया कितनी बार, पाँच बार, हाँ अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है ना। देखिए चौंतीस का गुणा इस दो का गुणा इसमें क्या है, चार दूनी आठ, दो तीन दूनी छः, चौंतीस गुणा कर लो, आठ चौक बत्तीस, चार दूनी आठ, आठ और तीन ग्यारह, छः चौक चौबीस और एक पच्चीस गुणा आठ तीन चौबीस, तीन दूनी छः और दो आठ, छः तीन अठारह, चलिए दो पाँच आठ और पाँच तेरह, ठीक है ना, दस और एक ग्यारह, ये हो गए दो, इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन, इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन किससे भाग करना है, पाँच से भाग करना है, पाँच चौक बीस, एक हासिल, पाँच दूनी दस, तीन हासिल, पाँच सत्ते पैंतीस, हाँ बन गया ये दो, ये बन गया पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है ना, दो बचा पॉइंट जीरो लगा के जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना हो गया चार हज़ार दो सौ सत्तर दशमलव चार। कोई डाउट तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज़ क्लियर है, आगे समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए एक समान समानुपात के प्रथम और तृतीय और चतुर्थ पद इतने इतने तो द्वितीय पद कितना है? देखिए ये है रेशियो, ये पूछा आपसे सोलह अनुपात छह, तो ये हो गया आठ बटे एक्स, द्वितीय पद पूछा बराबर में सोलह बटे छह, ये चला गया दो बार, दो से चला गया तीन बार, तो बताओ एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई तीन, तो ऑप्शन नंबर कितना हो गया, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर है, चीज क्लियर है, आ रही समझ में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, question number forty nine, question है एक सौ छप्पन बटे तेरह गुणा वन फोर्टी सेवन बटे चौबीस गुणा आठ बटे उनचास गुणा गुणा ऑब लगा दिया है, इसके बीच में कुछ तो नंबर होना चाहिए, इसके बीच में नंबर क्या है मैं देखता हूँ, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, इसके बीच में नंबर क्या है पता चल जाएगा अभी। आठ बटे उनचास एक ही है, ये गुणा नहीं है, ये गुणा नहीं है, ऑब है, सिर्फ ऑब है, ऑब का मतलब गुणा चौबीस बटे एक सौ चौवालीस, बस इतना ही है ये, ठीक है ना। चलिए हो जाएगा, देखिए तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है ना, बारह से गया दो बार, दो से चला गया कितनी बार, चार बार, कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है, आगे समझने। बारह से गया दो बार, बारह से चला गया बारह बार, चार से चला गया तीन, तीन बार, ठीक है ना, तीन चौक बारह, तीन नाम सत्ताईस, कोई डाउट तो नहीं है, तीन नाम सत्ताईस, तीन चौक बारह, तीन नाम सत्ताईस, ठीक है। उनचास, आठ बटे उनचास ही है ना, एक सौ छप्पन बटे तेरह, वन फोर्टी सेवन चौबीस, आठ बटे उनचास और बारह बटे एक सौ चौवालीस है, तो यही। चलिए कोई बात नहीं, देखिए एक सौ छप्पन बटे तेरह गुणा one forty seven upon twenty four गुणा एट अपॉन फोर्टी नाइन गुणा चौबीस बटे एक सौ चौवालीस, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह से बारह चार, दो से गया छः बार, ठीक है ना, क्लियर। तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है, छः से गया कितनी बार, दो बार, ठीक है, ठीक है, दो से गया बारह बार, ठीक है भाई, चार से गया तीन बार, चार से गया दो बार, कोई बात नहीं, ये चला गया तीन बार, तो तीन से तीन गया तो कितना रह गया, सिर्फ और सिर्फ दो रह गया। ऑप्शन कितना आ गया, ऑप्शन आ गया आपके पास दूसरा। ये चीज क्लियर है, आपको क्रॉस मल्टीप्लाई ध्यान करके चलना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है प्रिया ने बारह प्रतिशत वार्षिक दर पर निश्चित धनराशि ऋण ली, ये क्या है, ऋण है, ये क्या है, ऋण है।
यदि उसने दो वर्षों के अंत में इतने रुपए के हिसाब से इतने रुपए की राशि भुगतान की तो उसके द्वारा ऋण ली गई धन राशि कितनी थी, मतलब उसका अमाउंट कितना था, ठीक है ना, मतलब प्रिंसिपल। क्लियर है। वो भुगतान कर रहे हैं वो है आपका मिश्र धन। और क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है नॉर्मल तरीके से पैसा उधार लिया है। चलिए देखिए, देखिए प्रिंसिपल पूछा है कितने साल तक है भाई, दो बारह परसेंट है गुणा दो, तो बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस बटे सौ। भाई देखो मिश्र धन दे रखा है, अभी पहला क्वेश्चन मैं समझाया, सौ में जोड़ दो तो मिश्र धन बन जाता है, सौ में जोड़ दिया मिश्र धन बन गया। कितना है ये, दस हजार एक सौ छिहत्तर है। कितना है, दस हजार एक सौ छिहत्तर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए देखें, चार से गए चार तिया बारह, चार से कितनी बार, चार तिया बारह, चार एकम चार, चार से गए चार दूनी आठ, ठीक है ना, चार पंजे बीस, चार तिया बारह, नहीं चार चौक सोलह, सॉरी चार चौक सोलह, एक, चार चौक सोलह। कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज क्लियर है। अब देखो इकतीस से मैं इसको काटूं, भाई इकतीस से मैं काटने बैठा दस हजार एक सौ सत्रह, ऑप्शन चेक करो जरा, कहीं गलती तो नहीं है। बारह परसेंट है ना, हाँ ठीक है। इसको ऐसे करके देखना जरा, ये शायद प्रिया ने बारह परसेंट वार्षिक दर पर एक निश्चित धनराशि ऋण ली, यदि उसने दो वर्षों के अंत में वार्षिक रूप से, यहाँ ऐसे लिखो, यहाँ एक काम करो, इंटरेस्ट कंपाउंड है ये, वही मैं कहूँ, यहाँ ये कंपाउंड है वो है चक्रवृद्धि ब्याज का, इसको लिखो यहाँ चक्रवृद्धि ब्याज का है ये, किसका है ये, चक्रवृद्धि ब्याज का है। अब तो क्वेश्चन हो जाएगा आपका, ठीक है ना, अब क्वेश्चन हो जाएगा, ये क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज का है, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। करिए इसे चक्रवृद्धि ब्याज का। चलिए देखिए इसको अब करते हैं, क्वेश्चन करते हैं इसको ताकि क्लियर हो जाए। भाई बारह परसेंट का मतलब हो गया, बारह परसेंट का मतलब हो गया तीन बटे पच्चीस, दो साल के लिए हो गया छह सौ पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर, ठीक है ना भाई, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस से तीन बार गया तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, डेढ़ सौ बटे नौ मतलब हो गया वन फिफ्टी नाइन। कोई डाउट के रूप में भुगतान कितना करा है, दस हजार एक सौ छिहत्तर, इसकी वैल्यू कितनी है दस हजार एक सौ छिहत्तर, तो एक की वैल्यू हो गई दस हजार एक सौ छिहत्तर बटे वन फिफ्टी नाइन। हमसे पूछा है कितना, हमसे पूछा है कितनी धनराशि थी, मतलब छह सौ पच्चीस की वैल्यू पूछी है। अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, चीज़ क्लियर है, क्योंकि यहाँ साफ साफ उसने बोला नहीं था। यहाँ बस आपको ये लिखना पड़ेगा वार्षिक रूप से कौन सी संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज लेती है। यहाँ आपको एक शब्द लिखना पड़ेगा, कौन सी चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में दस हजार एक सौ छिहत्तर की राशि का भुगतान करती है। बस आपको ये चीज लिखनी है। चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है, आगे समझने आप इसको सॉल्व करेंगे तुरंत आंसर आ जाएगा, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51। एक व्यक्ति ने, दो क्वेश्चन थोड़ी सी दिक्कत है हमारे में, सीट या तो मुझे चेक करनी पड़ा करेगी अब हर बार, ठीक है, क्योंकि गलती बहुत आ रही है, ठीक है। इससे गलती से मेरा भी फ-, नुकसान ये है कि मेरा जो मैं कर रहा हूँ सीरीज वाइज बिल्कुल सही तरीके से, वो क्वेश्चन फिर मेरा हाथ खराब हो रहा है वहाँ, तो मैं इस चीज़ को ध्यान दूंगा अगली बार से, आप इस चीज़ की बेफिक्र रहिए, ठीक है ना। एक व्यक्ति ने एक वस्तु को इतने रुपए में बेचा और 25% की हानि हुई, 20% का लाभ कमाने के लिए किस मूल्य पर बेचना पड़ेगा? तो बेच रहा है सीपी पे हानि हो रही है पचहत्तर बटे सौ इक्वल टू तैंतीस हजार सात सौ पचास। तो बताओ 50, ये 100 इधर चला गया, 75 आ गया नीचे। अब कह रहा है इसको लाभ पे बेच रहा हूँ कितना, 25%, पच्चीस बटे सौ, सौ से सौ गया, पच्चीस से गया तीन बार, पच्चीस से गया पांच बार, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, कोई डाउट, जीरो, पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस और दो बारह, ठीक है ना, पाँच और एक छः, पाँच, कितना आ गया छप्पन हजार दो सौ पचास रुपये आंसर, पच क्लियर है। आगे समझने छप्पन हजार दो सौ पचास रुपये, चीज़ क्लियर है कि नहीं, आ रहा समझने। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए एक ठोस बेलन जिसकी आधार की त्रिज्या 21 सेंटीमीटर और ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है। देखिए मैं एक फिगर समझा रहा हूं आपको, ये है 16, ये है 12, ठीक है ना। इसको इसकी ऊंचाई के समद्विभाजित करता है, भाई इसकी ऊंचाई के, इसकी ऊंचाई मतलब ये ऐसे है तो इसको समद्विभाजित कर दिया। जब समद्विभाजित करूंगा तो ये जो हिस्सा है ये बन गया 8, ये भी बन गया 8, लेकिन त्रिज्या क्या रहेगी, 12 ही रहेगी। त्रिज्या क्या रहेगी, 12। पहले कितना था, 1 था, पहले समझो पहले था 1। अगर कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, एक एक चीज माइंड से सेट करके चलना, क्लियर है। मतलब टोटल सरफेस एरिया कितना होता है, टोटल सरफेस एरिया कितना होता है, जल्दी बताइए। ये होता है 2 पाई आर, आर प्लस एच, क्या यही होता है कि नहीं होता, जल्दी बताइए। हाँ यही होता है। तो बताओ पहले था आपका 2 पाई आर, फिर आर प्लस एच, बाद में दो टुकड़े हो गए, दो टुकड़े हो गए, तो अभी भी तो यही है 2 पाई आर, आर प्लस एच. बस दिक्कत क्या है, यहाँ जो आर है वो है 16, यहाँ जो एच है वो हो गई आधी, यहाँ के लिए ये है जो टुकड़े हुए हैं, यहाँ के लिए आर कितनी है 16 और एच कितनी है 16, एच कितनी है आपके पास, अच्छा आर है आपके पास 12, आर है आपके पास 12, आर है आपके पास 12, आर प्लस एच, यहाँ आर कितनी है बारह, लेकिन एच भी कितनी है यहाँ सोलह, तो ये तो पूरी है। देखो आर तो कॉमन है, ये पूरा कट गया, मतलब ये हिस्सा ये हिस्सा इसके साथ कट गया। आर प्लस एच बारह प्लस सोलह कितने हो गए, ये हो गए अड़तीस, अड़तीस रेशियो दो, ये दोनों कितने हो गए बारह प्लस आठ कितने हो गए बीस, कोई डाउट कोई दिक्कत नहीं, दो से चला गया सत्रह बार, बताओ क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, हाँ वृद्धि हो रही है, किस पे, तीन पे, किससे, सत्रह से, इंटू सौ, तो कितना हो गया तीन सौ बटे तीन सौ बटे, इसको डायरेक्ट आंसर कर लिया तीन सौ बटे सत्रह, तीन सौ बटे सत्रह, कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज क्लियर है। कुल पृष्ठ क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि हुई, तो उसने पूछा क्या है, कुल कितने परसेंट की वृद्धि हुई, अब तो हो जाएगा, चीज क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है, आ रहा है समझने, जल्दी करिए इस क्वेश्चन को, जल्दी करिए, जल्दी करिए, ठीक है ना। अच्छा आप ये कहना चाह रहे हैं यहाँ अच्छा त्रिज्या इक्कीस है, कोई दिक्कत नहीं है, इक्कीस के अकॉर्डिंग कर लो, लो भाई, मान लो मैंने बारह के अकॉर्डिंग किया, आप इक्कीस के अकॉर्डिंग कर लो, इक्कीस और सोलह कितने हो गए भाई, आप ऐसे कर लो, ऐसे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप ये मत देखिए भाई इक्कीस और सोलह कितने हो गए, ये हो गए आपके पास सैंतीस, यहाँ दो, यहाँ क्या बा इक्कीस और आठ कितने हो गए उनतीस, ऐसे कर लो, लो क्लियर है, ये हो गए सैंतीस, ये हो गया नौ दूनी अठारह तीस, तीस दूनी साठ, ये हो गया फिफ्टी नाइन। अब तो वृद्धि हो रही है, हाँ वृद्धि हो रही है, कितने की वृद्धि हो रही है, नौ में से सात गए दो, ठीक है ना, और पाँच में से दो गए तीन दो, बाईस सौ बटे सैंतीस, अब तो हो जाएगा इतना परसेंट हो गया, लो ऐसे रख लो। अगर आपको ये देखना है कि यहाँ त्रिज्या इक्कीस है तो इक्कीस के अकॉर्डिंग कर लो, मैंने बारह के अकॉर्डिंग कर लिया तो आप इक्कीस के अकॉर्डिंग कर लो, इक्कीस के अकॉर्डिंग आपके पास ये आ गया, इसमें कोई बेफिक्र मत रहो कि नहीं ये वो हो गया ये हो गया, क्लियर है, आप इसमें इतना मत सोचिए, ठीक है ना, चीज़ क्लियर है, आगे समझने, अब तो क्लियर सैंतीस से चला जाएगा, कोई डाउट तो नहीं इसमें, कोई डाउट क्लियर है, आगे समझने। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन ये भी हो जाएगा, ये भी बहुत ईजी है, इसको भी करिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर ये भी इजी है भाई, औसत चाल दे रखा है, साफ साफ दे रखी है औसत चाल। पहले घंटे में अस्सी है, पहले घंटे में अस्सी है, पहले घंटे में अस्सी, दूसरे घंटे में सत्तर, अस्सी और सत्तर हो गए डेढ़ सौ। कोई डाउट इसमें, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज क्लियर है भाई। पहले घंटे में फिर दूसरे घंटे, मतलब एक ही तो घंटा है, टोटल घंटे कितने हो गए दो घंटे, टोटल घंटे कितने हो गए दो घंटे, डेढ़ सौ बटे दो का मतलब कितना होगा पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। ये भी ऐसे कर लो, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर भाई। पहला घंटा फिर दूसरा घंटा, मतलब एक घंटा ये एक घंटा ये, लेकिन काउंट कैसे है दूसरा घंटा, क्लियर है। अगला देखिए, ये भी आपका हो जाएगा। छह सौ रुपये की धनराशि पर साधारण ब्याज चौवन रुपये प्राप्त होता है तो कितना समय लगेगा? भाई चौवन रुपये है, मूलधन कितना है? छह सौ गुणा तीन परसेंट इंटू टाइम बटे सौ, कट गया छः, छः से चला गया नौ बार, ये चला गया कितनी बार? तीन बार, तो कितना आ गया? तीन वर्ष आंसर आ गया। इसमें क्या दिक्कत थी? ये चीज़ क्लियर है, आगे समझने। चलिए अगला देखिए, क्वेश्चन क्लियर आ रहे हैं भाई, ये भी क्वेश्चन हो जाएगा, इसको भी करिएगा, ठीक है ना। ये कितना है? आठ, ठीक है ना, आठ सत्ते छप्पन, सात ते इक्कीस, सात ते इक्कीस, ठीक है ना। ये चला गया कितनी बार? पांच बार, कोई दिक्कत तो नहीं है। माइनस प्लस पच्चीस में से पांच गए पच्चीस, पच्चीस और दस कितने हो गए? पच्चीस और दस हो गए पैंतीस, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर। ये कितना हो गया? छप्पन आंसर, ये देखो क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो फिफ्टी सेवन, एक सौदे में कार विक्रेता ने एक ग्राहक को एक प्रतिशत बढ़ा दिया, ठीक है। On a deal the car dealer allow one percent discount, एक परसेंट की छूट, एक परसेंट की छूट, एक परसेंट की छूट दी, एक परसेंट की छूट दी। If the discount allowed was चार हजार रुपये तो सेलिंग प्राइस कितनी होगी? क्लियर है, आगे समझने। भाई एक परसेंट की डिस्काउंट दे रहा है और सेलिंग प्राइस कितनी है, क्वेश्चन, ठीक है ना, सेलिंग प्राइस पूछा है, यदि डिस्काउंट कितना है एक परसेंट है। करो इसको जल्दी, इसको भी जल्दी करो। डिस्काउंट एक परसेंट है तो सीधे सीधे निकाल लो भाई, डिस्काउंट चार हजार रुपये, डिस्काउंट कितना है एक परसेंट, मतलब निन्यानवे बटे सौ, निन्यानवे बटे सौ कट गया, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, ठीक है ना, छत्तीस और चार कितने हो गए, करो इसको, छत्तीस और तीन, सॉरी छत्तीस और तीन उनतालीस, उनतालीस एक जीरो आपके पास है, ठीक है ना, एक जीरो आपके पास है ऑलरेडी, तो कितना हो गया उनतीस साठ हो गया, ये कितना हो गया उनतालीस साठ, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। आगे समझने भाई परसेंट लगाए भाई, उसने पूछा क्या है, उसने पूछा विक्रम मूल्य, विक्रम मूल्य या सेलिंग प्राइस कुछ भी कहो आप, कितना होता है वो सौ परसेंट होता है, आप सौ परसेंट और लेके चलिए, कितना हो गया, ये हो गया three nine six double zero, कोई डाउट कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज़ क्लियर है। तीन लाख छियानवे हज़ार रुपये उसकी क्या थी, सेलिंग प्राइस थी, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज़ कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसको करिए जल्दी, इसको भी कर लोगे आप लोग। क्वेश्चन है तालिका में सोमवार, मंगलवार, बुधवार को विभिन्न वाहनों का दर्शाया गया है, वाहन ए द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात करना है। भाई ए द्वारा तय की गई कुल दूरी, ये सब दूरी है, सौ ये है, दो सौ बहत्तर, दो सौ चौहत्तर और तीन सौ बीस, सौ प्लस दो सौ बहत्तर, दो सौ चौहत्तर कितना होगा तीन सौ चौहत्तर, और कितना तीन सौ बीस है, तो कितना हो गया, ये होगा छः सौ चौरानवे। कितना आ गया? छः सौ चौरानवे। कोई डाउट इसमें? ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर पहला। चीज क्लियर है? आपको नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? भाई लिख लो, ए के लिए सौ है मंगल को, सोमवार को, मंगल को दो सौ चौहत्तर है, बुधवार को तीन सौ बीस है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फिफ्टी नाइन। देखिए रिया अकेले किसी काम को, रिया अकेले किसी काम को छह दिन में करती है, जबकि सिया अकेले उसी काम को नौ दिन में करते हैं। एलसीएम आ गया अठारह, छह से गया तीन, नौ से गया दो। क्वेश्चन, वे दोनों एक साथ मिलकर काम करते हैं तो काम कितने दिन में पूरा है? दोनों ने एक साथ मिलकर काम किया, कितना है? एक दिन में काम कितना? पाँच है, तो दिनों की संख्या हो गई अठारह बटे पाँच, तो आंसर कितना है? अठारह बटे पाँच दिन। क्लियर है ये चीज? आगे समझने, अठारह बटे पाँच दिन, कोई डाउट तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, यदि 40 केजी भार वाले एक लड़के के स्थान पर एक नए लड़के को समूह में शामिल कर लिया जाए, कह रहा है देखो 40 केजी का एक लड़का है, उसकी जगह एक नया लड़का आ गया, पर 10 लड़कों का औसत भार, पहले भी 10 लड़के थे और अब भी कितने हैं? 10 लड़के, पहले का औसत हमें पता नहीं कितना था, मान लो वो औसत था एक, तीन परसेंट की वृद्धि हो रही है। कितने की वृद्धि हो रही है? तीन परसेंट की। कितने की हो रही है? तीन केजी की वृद्धि हो रही है। अब समझो, जो व्यक्ति आने जाने वाला व्यक्ति, जो गया व्यक्ति है, वो कितने का है? चालीस केजी का है। कितने का है? चालीस केजी का। कोई डाउट? कितने का है? चालीस केजी का। अब मतलब ये है जो लड़का आया है वो चालीस केजी से अधिक है, जब तो तीन तीन केजी सभी में बढ़ गया। समझो भाई, दस व्यक्तियों में तीन केजी बढ़ रहा है तो टोटल तीस केजी बढ़ रहा है, और तीस केजी किसकी वजह से बढ़ रहा है? आने वाला व्यक्ति इस चालीस जाने वाले व्यक्ति से बड़ा होगा। जाने वाला व्यक्ति कितना? चालीस केजी का। अगर आने वाला व्यक्ति चालीस केजी का होता तो कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। जैसी वो चालीस से चौ इकतालीस साल का हुआ, ठीक है ना, कितने का? इकतालीस साल का हुआ या इकतालीस केजी का हुआ, तो एक केजी अपना एक्स्ट्रा लेकर आ रहा है ना, वो एक केजी किसमें बटेगा? उन दसों में बटेगा। तो बस भाई चालीस से वो अधिक है, किस पे? दस गुणा तीन, तो कितना हो गया? चालीस प्लस तीस कितना आ गया? सत्तर। आंसर कितना आ गया? सत्तर। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? दूसरा। कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला देखिए, देखिए ये भी आपका कंप्लीट हो गया। थोड़ी सी बात करते हैं मेरे साथियों, अभी रुकिए रही है। देखिए मैं आपको बुक के बारे में बताऊं, जो क्वेश्चन हम करा रहे हैं ना, उसका फ़ायदा ये है कि ये बुक हमारी आई हुई क्वेश्चन बुक से है। देखिए मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ कौन कौन सी बुक हैं। देखिए हमारे पास, देखिए पहली बुक आती है हमारे पास S S C M T S की बुक आती है। इसमें हमने आपको नॉन, ये तीन बुक हैं, आप तीनों बुक को पहले देख लीजिए, एक मिनट रुकिए।
देखिए पहली ये है, दूसरी है S S C C H S L ten plus two. इसकी टीयर टू का पेपर कल मैंने आपको सॉल्व करवा दिया, आप उसको जाके देखिए, आपको कुछ ना कुछ अच्छा मिलेगा उसमें भी। ये है तीसरी बुक हमारी S S C C G L tier one tier two. इस तीनों बुक को हमने एक नाम दिया विजयी सीरीज का मतलब ये है आप इस बुक को एंड टाइम पर लगा कर जाइए तो आपके जो एग्जाम है नॉन रिपीटेशन क्वेश्चन हमने इसमें बुक में डाले हैं, जिससे आपको प्रैक्टिस करने में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ? ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, आप कोई भी मार्केट में बुक देखोगे तो उन बुकों में सबसे ज़्यादा रिपीटेशन क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे। मतलब ये है, आप मान लो आपने एक क्वेश्चन लगाया टाइप वन, तो उसके टाइप वन के पचास क्वेश्चन आ गए, चालीस क्वेश्चन आ गए, तीस क्वेश्चन आ गए, उसी में लगे हुए। भाई आपने प्रैक्टिस के लिए तो वो बहुत बढ़िया है, है कि नहीं? लेकिन ऐसी बुक भी होनी चाहिए आपके पास एग्जाम के लिए कि उस बुक में ये फ़ायदा मिल जाए कि आप एग्जाम से कुछ दिन पहले उस बुक को लगा लो और पूरा निचोड़ हो जाए आपके चैप्टर का या कोई भी पूरी मैथ का। तो ऐसी बुक सिर्फ एक ही है, विजयी सीरीज, सीजीएल की ले लीजिए, एमटीएस की ले लीजिए और सीएचएसएल की ले लीजिए। आप इसमें हर एक टाइप की बुक लीजिए, मैथ की बुक है, रीजनिंग की है, जीएस की है और इंग्लिश की भी है। हमने इसमें बहुत अच्छे से कंबाइन करा है। देखिए ये बुक का आप देखिए कितनी मोटी बुक बन रही है, लेकिन याद रखिए मैं क्या कह रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन रिपीट नहीं है, आपको हर एक क्वेश्चन नया मिलेगा जिससे आपको एंड टाइम पर बहुत फ़ायदा देगा। आप इस बुक के बारे में अपने साथियों से बताइए और इसकी गारंटी मैं दे रहा हूँ। मान लो आपको इस बुक में कोई दिक्कत आ रही है समझने में, ठीक है, तो इसमें हमने आपको नंबर दे रखा है एक, आप उसमें नंबर करिए, आप कोशिश करिएगा एक दो दिन के अंदर आपकी क्वेरी को सॉल्व करवा दी जाएगी, ठीक है ना। क्योंकि क्वेरी हमारे पास आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। मैं इसकी देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि चौबीस घंटे के अंदर करा दूँ, अड़तालीस घंटे के अंदर करा दूँ, मैं ये भी नहीं कह रहा आपसे। मैं ये कह रहा हूँ लगभग दो दिन के अंदर मैं कोशिश करूँगा कि आपकी जो क्वेरी होंगी उसको पूरी सॉल्व करवाई जाएंगी। बेफिक्र रहिए इस चीज़ की, आप मार्केट में आज ही जाइए। अगर आपको मार्केट में ये बुक नहीं मिल पा रही है तो मैं आपको एक लिंक डलवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पर जाइए, अमेजोन की लिंक डलवा देंगे हम, हम अपने एक पोर्टल की लिंक डलवा देंगे। आपको जो अच्छी डिस्काउंट दे रहा हो आप वहाँ से तुरंत बुक को परचेज कर लीजिए। बेफिक्र रहिए, आप मुझसे जुड़े हुए हो, आप इस चैनल से जुड़े हुए हो। ये चैनल बहुत पुराना है, ये भी नहीं कि ये चैनल बिल्कुल नया है। आप बस अपनी तैयारी को अच्छे से इस चैनल के माध्यम से करते रहिए। मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह पाऊँगा। आप बहुत समझदार हो, आप सब चीज़ जानते हो क्या है क्या नहीं है, आप बात समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी बताइए कि एंड टाइम पे कोई ऐसा चैनल है जो आपकी प्रैक्टिस करवाने के लिए बहुत तत्पर खड़ा हुआ है, ठीक है ना। चलिए धन्यवाद।